हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं Anisha, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well during this pandemic. So आज हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं? आज हम हमारी hornbill बुक का थर्ड चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि है discovering Tut the saga continues by A R Williams. सबसे पहले तो मैं आपको इस टाइटल के बारे में समझाऊंगी, उसके बाद हम आगे कुछ बात करेंगे। ये जो टाइटल है discovering Tut, अब ये टुट कौन है? ये जो टुट है वो है किंग टुट। ये एक इजिप्शियन किंग है, यानी इजिप्ट के किंग रह चुके हैं। तो उन्हीं के बारे में आज हम ये पूरा चैप्टर पढ़ने वाले हैं। The saga continues, what do you mean by saga? Saga का मतलब जो कोई एक बहुत पुरानी लंबी स्टोरी होती है और वो कंटिन्यू हो रही होती है, यानी कि वो लंबे समय से चली आ रही होती है, तो उसको हम कहते हैं सागा। तो ये जो टुट है, किंग टुट की जो स्टोरी है, उसकी सागा कंटिन्यू हो रही है, यानी कि इनकी डेथ हो चुकी है कई सालों पहले, बहुत सालों पहले, लेकिन उनकी डेथ के बाद भी उनको डिस्कवर किया गया है, यानी उनकी डेड बॉडी को ढूंढ निकाला गया है और उनकी सागा कंटिन्यू हो रही है। सागा यानी कि उनकी डेथ के बाद भी उनकी स्टोरी कंटिन्यू की जा रही है, उनकी डेथ के बारे में रहस्य जानकर। ओके, देखते हैं क्या है इस चैप्टर में। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देखेंगे। अब ये जो स्टोरी है ये किंग टुट के बारे में है, जो कि ऑब्वियसली मैंने अभी आपको बताया इजिप्शियन किंग है और ये इजिप्ट के रहने वाले थे। इनके जितने भी फोर फादर्स थे, यानी इनके जितने भी पूर्वज थे, उन वो उन्होंने कई सालों तक, डेकेड्स तक इजिप्ट पे राज किया, यानी रूल किया। किंग टुट का पूरा नाम है टूटन खामुन, और जो बाद में उन्होंने चेंज कर दिया था वो जो था टूटन खातिन। तो ये दोनों उनके नाम थे जो उन्होंने बाद में चेंज कर दिए थे, और उसी को हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं टुट। ओके, अब टुट जो था वो जब 11 इयर्स का था तभी किंग बन गया था इजिप्ट का। When he was 11 years old तब वो इजिप्ट के किंग बन गए थे। और इजिप्ट में किंग को कहा जाता है फारो। क्या कहा जाता है? फारो। तो ये इनको फारो टुट के नाम से भी जाना जाता था। इनका बर्थ कब हुआ था? इनका बर्थ हुआ था 1341 बीसी में और इनकी डेथ हुई थी 1321 बीसी में। अब इजिप्ट में दो भगवानों की बहुत पूजा करी जाती है, जैसे अलग अलग कंट्रीज़ में, अलग अलग सिटीज़ में, अलग अलग प्रांतों में, हर जगह अपने उनके भगवान होते हैं और उनके अपने ट्रेडिशंस और कल्चर्स होते हैं। एग्जैक्टली इजिप्ट में भी ऐसा था। उनके एक भगवान थे आमुन और उनके नेक्स्ट गॉड थे आटिन। आमुन का मतलब होता है Egyptian god of sun and air. ये सन और एयर के, यानी हवा और सूरज के भगवान थे। कौन? आमुन।
और जो आटेन थे वो थे डिस्क ऑफ द सन। अब डिस्क ऑफ द सन क्या होता है? ये आपका सन होता है और ये जो उसके साइड की बाउंड्री होती है इसको हम कहते हैं डिस्क। तो सन को भी हम डिस्क ही कहते हैं एक तरीके से, तो इसको हम कहते हैं डिस्क ऑफ द सन। तो आटेन का मतलब है डिस्क ऑफ द सन। तो किंग टुट के बारे में यहाँ पे था कि वो कितने इयर्स के थे, वो 11 इयर्स के थे जब वो किंग बने थे इजिप्ट के। उनका नाम पहले टूटन खातिन था, फिर इन्होंने चेंज करके टूटन खामुन कर दिया था और शॉर्ट में उनको टुट कहा जाता है। उनका बर्थ यहाँ इस 1341 में हुआ था एंड उनकी जो डेथ थी वो 1321 में हुई थी। उनके दो गॉड थे जिनको इजिप्ट में पूजा करी जाती थी, जिनके एक थे आमुन, एक थे आटिन। आमुन का मतलब Egyptian god of sun and air and Aten का मतलब है डिस्क ऑफ द सन, यानी कि सन, सिर्फ सन की बात हो रही है। एंड फारो मतलब Egyptian word for king, Egypt में किंग्स को फारो भी कहते हैं, तो किंग टुट को फारो टुट भी कहा जाता है। अब जो इजिप्शियंस हैं वो आफ्टर लाइफ में बिलीव करते हैं। आफ्टर लाइफ का मतलब होता है कि डेथ के बाद भी कोई लाइफ होती है। वहाँ के लोग ये सोचते हैं या उनकी ये मान्यता है, ये बिलीफ है कि डेथ के बाद इंसान की जो बॉडी होती है वो वहीं रह जाती है और उसकी सोल एक बॉडी से किसी दूसरी बॉडी में ट्रैवल करके चली जाती है। तो ये इजिप्शियंस का थॉट था, ये इजिप्शियंस की बिलीफ्स थी। किंग टुट के बारे में भी उन्होंने यही सोचा। किंग टुट की जब डेथ हुई तो उन्होंने उसको ममीफाई किया। अगर आपने द ममी मूवी देखी होगी तो आप मेरी बात से रिलेट कर पा रहे होंगे। इजिप्ट में जितने भी बड़े-बड़े किंग्स और जितनी भी बड़ी-बड़ी रॉयल फैमिलीज के लोग होते हैं, उनकी डेथ के बाद उनको ममीफाई कर दिया जाता है। यानी वाइट कलर के ऐसे बड़े-बड़े बैंडेजेस होते हैं और उनको पूरी बैंडेजेस से कवर कर दिया जाता है और उन बैंडेजेस को बहुत टाइटली स्टिक कर दिया जाता है। और किससे स्टिक किया जाता है? रेजिन से। रेजिन्स क्या होता है? अगर आप चीड़ के पेड़ के बारे में जानते हैं, चीड़ का एक पेड़ होता है जिसमें से एक स्टिकी सब्सटेंस निकलता है और उससे गम बनती है, तो उसी गम से ये सारे जो बैंडेजेस उस बॉडी पे लगाए जाते हैं उसको स्टिक करके उस बॉडी को ममीफाई करते हैं, यानी ममी बना के उसको प्रिजर्व कर देते हैं ताकि सालों साल वो प्रिजर्व रहे। और उसके बाद उनकी कॉफिन जो होता है, जिस बॉक्स में जो डेड बॉडी रखते हैं उसे कॉफिन कहते हैं, तो उस ममीफाइड बॉडी को कॉफिन में रख के उनके टूम्ब में यानी उनके मकबरे में रख दी जाती है और बरी कर देते हैं, यानी कि गाड़ देते हैं। अब किंग टुट की बॉडी के साथ भी ऐसा ही हुआ, क्योंकि वो एक किंग थे तो ऑब्वियसली उनकी बॉडी को भी ममीफाई किया गया और थ्री लेयर्ड गोल्ड कॉफिन्स में उनकी बॉडी को बरी किया गया। अब ये थ्री लेयर्ड गोल्ड कॉफिन क्या है? जिस कॉफिन में, जिस बॉक्स में उनको रखा गया था वो गोल्ड का था, फिर उससे बड़ा एक और कॉफिन था जिसमें उस छोटे बॉक्स को रखा गया बॉडी के साथ, और फिर थर्ड एक सबसे बड़ा कॉफिन था जिसमें सबसे छोटा और सेकंड नंबर पे जो बड़ा सा बॉक्स था, कॉफिन था, उसको रखा गया। और ये तीनों बड़े-बड़े जो बॉक्सेस थे वो गोल्ड के थे।
तो किंग टुट की बॉडी को भी ममीफाई करके गोल्ड के तीन लेयर के कॉफिन्स में उन्होंने बरी किया। ऑल्सो मैंने जैसे आपको बताया कि इजिप्शियंस जो है वो आफ्टर लाइफ में बिलीव करते हैं, तो वो ये सोचते हैं कि जब डेड बॉडी चली जाती है तो उसके साथ उसकी टूम में या उसके जो कॉफिन है उसकी ज़रूरत की चीज़ें भी हमें रखनी चाहिए। क्यों? क्योंकि एक सोल यहाँ से जाएगी और कहीं दूसरी जगह जाएगी ये सोल, तो उसको ये वहाँ पे चीज़ें ज़रूरत पड़ेंगी जहाँ वो नई जगह पे जा रही है। तो किंग टुट की जो कॉफिन था, जो उनकी डेड बॉडी थी, उनके साथ भी उन्होंने बहुत सारे jewels, riches, precious diamonds, golds, जितने भी महंगे महंगे सारे प्रेशियस स्टोन्स होते हैं, बहुत सारा गोल्ड, ये सब चीज़ें रख दिया गया। और रोज़मर्रा की डेली की कुछ ज़रूरतमंद ज़रूरत की जो चीज़ें होती हैं वो सब भी रख दी गई, क्योंकि ये बिलीव किया गया था कि किंग टुट की जो सोल है वो भी किसी दूसरी बॉडी में जाएगी और वहाँ जाके उन्हें ये सारी उनकी ज़रूरत की चीज़ें काम आएंगी। तो जो फर्स्ट लेयर ऑफ कॉफिन था, मैंने आपको बताया ही है कि थ्री लेयर्ड गोल्ड कॉफिन था, जिसमें जो फर्स्ट लेयर का कॉफिन है, कॉफिन यानी कि वो बॉक्स जिसमें डेड बॉडी को रखा जाता है, उसमें क्या-क्या थे? Garlands of olive leaves, garlands यानी मालाएं थी ऑलिव लीव्स की, लोटस पेटल्स थे, लोटस के पेड़ के पेटल्स थे यानी कलियां थी, एंड कॉर्न फ्लावर्स, इस नाम के फ्लावर्स उसमें पाए गए थे। तो ये सारी चीज़ें उनके गोल्ड के कॉफिन में रख दी गई थी, along with gold, jewels, precious stones, diamonds, ये सब कुछ रखा गया था। उसके बाद नाइनटीन, सिक्स, सॉरी, हावर्ड कार्टर नाम के एक पर्सन ने इनको डिस्कवर की, इनकी बॉडी 1922 में। तो गोल्ड कॉफिन से ये तो आपको समझ में आ गया कि आफ्टर लाइफ का कॉन्सेप्ट क्या था और उन्होंने इस फर्स्ट लेयर ऑफ कॉफिन में क्या-क्या चीज़ें रखी गई। अब हावर्ड कार्टर नाम के एक पर्सन थे, ये एक आर्कियोलॉजिस्ट थे। आर्कियोलॉजिस्ट यानी वो पर्सन जो हिस्ट्री के बारे में स्टडी करता है और हिस्टोरिकल कॉन्सेप्ट्स में, अ, इंटरेस्ट रखता है। तो ये हावर्ड कार्टर ने 1922 में डिस्कवर्ड हिम, किसको हिम? किंग टुट की बॉडी को, किंग टुट की डेड बॉडी की जो ममी थी उसको डिस्कवर किया यानी ढूंढ निकाला। ये कई सालों से ढूंढने की कोशिश कर रहे थे एंड फाइनली 1922 में इनको उनकी बॉडी मिल गई। जस्ट उसके बाद 1968 में एक anatomy professor revealed about missing breast bone and ribs. तो ये बता रहे हैं कि किंग टुट की जो बॉडी है 1922 में डिस्कवर हुई और कई सालों बाद से अराउंड, अ, 40 इयर्स बाद 1968 में एक एनाटॉमी प्रोफेसर, एनाटॉमी प्रोफेसर मतलब वो प्रोफेसर, वो टीचर जो ह्यूमन बॉडी को स्टडी करता है, उन्होंने ये बताया, ये रिवील किया यानी ये बताया, सामने लाई ये बात कि उनकी एक ब्रेस्ट बोन और रिब्स मिसिंग हैं।
अब इस एनाटॉमी प्रोफेसर को कैसे पता चला कि उनकी एक ब्रेस्ट बोन और रिब्स मिसिंग है? ये पॉसिबल कैसे था? क्योंकि जब किंग टुत की डेथ डेथ हुई होगी तब उनकी बॉडी को ममीफाई करके उनकी बॉडी को कॉफिन में डाल के बरी कर दिया था। तो ये ब्रेस्ट बोन और ये रिब्स गई गई कहाँ? तो जब हावर्ड कार्टर ने 1922 में इनकी बॉडी को डिस्कवर किया था तो इन्होंने उनकी जो बॉडी है वो कॉफिन से बाहर निकालने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन बॉडी नहीं निकली थी। और क्यों नहीं निकली थी? ये रेजिन नाम का जो स्टिकी सब्सटेंस है जिससे उनकी बॉडी को ममीफाई करके स्टिक किया गया था, उससे उनकी बॉडी कॉफिन पे चिपक गई थी, क्योंकि बहुत सालों तक वहीं थी तो चिपक गई थी। बहुत ज़्यादा एक रीजनेबल फोर्स भी अगर लगा दिया जाए तो उनकी बॉडी नहीं निकल रही थी। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक चिजल लिया। चिजल एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे आप फर्नीचर कट करते हो। तो उन्होंने उस चिजल की मदद से उनके जो लिम्स है यानी उनके हाथ पैर सिर को अलग करके बाहर खींच के निकालने की कोशिश की और फिर बहुत देर सन में भी रख दिया, 149 फ़ारेनहाइट डिग्री पे उनको रख दिया ताकि वो रेजिन जो है थोड़ा थोड़ा सा लिक्विड हो जाए, यानी थोड़ा सा मेल्ट हो जाए ताकि बॉडी बाहर आ जाए। लेकिन उससे भी नहीं हुआ। अल्टीमेटली उनको चिजल की मदद से कट करके उनकी बॉडी को खींच के बाहर निकालना पड़ा। तो जब उन्होंने खींच के बाहर निकाला तो उनके जो ब्रेस्ट बोन है यानी उनकी जो सामने की बोन है और रिब्स यानी कि जो सामने की जो छोटी छोटी बोन्स होती है हमारे लंग्स को जो कवर करती है वो वाली बोन्स जो होती है, उन्होंने उस और वो वो जो थी वो वहीं चिपक के रह गई खींचने में, इसीलिए उनकी मिसिंग ब्रेस्ट बोन और रिब्स थी, क्योंकि हावर्ड कार्टर ने 1922 में उनकी बॉडी के साथ खींचातानी की, उनकी बॉडी को कट किया, उनके लिम्स निकाले, तो इसीलिए उनकी बॉडी बहुत ज़्यादा डैमेज हो गई, जिसकी वजह से ब्रेस्ट बोन और रिब्स भी वहीं चिपक के रह गए कॉफिन के ही बॉक्स में। उसके बाद फिफ्थ जनवरी 2005 में ये जो बॉडी है, जो किंग टुट की बॉडी है, उसको सिटी स्कैन में डाला गया। अब सिटी स्कैन क्या है? सीटी का फुल फॉर्म है कंप्यूटर टोमोग्राफी। ये अब आज की डेट में ये बहुत कॉमन है। इसमें क्या होता है, एक बड़ी सी मशीन होती है और जो बॉडी होती है उस वो ग्लाइड करते हुए अंदर जाती है, यानी कि धीरे धीरे मूव होती है, अंदर जाती है। उनका हेड पहले अंदर जाता है और फिर बॉडी एंड पैर अंदर जाते हैं, और उसके बाद उनकी बॉडी के बहुत सारे एक्सरेज निकाले जाते हैं और उनकी बॉडी में कोई भी प्रॉब्लम होती है, किसी भी पार्ट में कहीं भी कोई दिक्कत होती है तो वो सिटी स्कैन के एक्सरेज से निकल आती है। तो एग्जैक्टली इसी सिटी स्कैन की जो मशीन है इसके थ्रू कौन गया, किंग टुट की मम्मी यानी उनकी बॉडी को डाला गया ताकि उनकी डेथ से रिलेटेड उन सारे क्वेश्चंस जो थे, जो मिस्ट्रीज थी, जो रहस्य बातें थी वो निकल जाए कि उनकी डेथ किस एज में हुई थी, उनका फेस कैसा दिखता है, किस कैसे उनकी डेथ हुई, जो भी बातें उनकी डेथ से रिलेटेड है सब सामने आ जाए।
और ये सिटी स्कैन करने के लिए कि, किसने ये मशीन दी थी? ये मशीन दी थी सीमेंस ने। उन्होंने ये मशीन डोनेट करी गई थी ताकि जो सिटी स्कैन का प्रोसीजर है जिसमें एक ममी को डाला जा रहा है, एक डेड बॉडी को डाला जा रहा है, वो बहुत पीसफुली और बहुत स्मूथली हो जाए बिना किसी प्रॉब्लम के। और ये साइमंस कौन थे? ये वही थे जिन, जो, जो सिटी स्कैन मशीन के मैन्युफैक्चरर थे, जिन्होंने ये मशीन बनाई थी। तो उन्होंने ये डोनेट ही कर दी थी, आप अपना काम आराम से कर लीजिए। अब यहाँ से हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं जिसमें हम देखते हैं कि क्या छोटे-छोटे वर्ड मीनिंग्स है, क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और क्या किंग टुट के जो, अ, रहस्यमय क्वेश्चंस थे, जो मिस्ट्री थी कि कैसे उनकी डेथ हुई थी, किस एज में उनकी, उनकी डेथ हुई थी, वो सारा कुछ अब हम इसमें पढ़ेंगे। Let's begin. He was just a teenager when he died. तो ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये किंग टुट हैं और वो कब, अ, उन, उनकी डेथ हो गई थी जब वो एक टीनेजर थे। मैंने आपको बताया था कि 11 इयर्स की एज में वो किंग बन गए थे और 9 इयर्स उन्होंने राज किया, यानी अपनी कंट्री में रूल किया। और वो एक टीनेजर ही थे जब उनकी डेथ हो गई, यानी 18 या 19 इयर्स की एज में ही उनकी डेथ हो गई थी। तो यानी कि वो बचपन में ही एक किंग बने और बचपन में ही उनकी एक डेथ हो गई। तो ये 18-19 साल के एक लड़के थे जिनकी डेथ हो गई और वो खुद एक किंग थे। द लास्ट आयर इनहेरिटर या सक्सेसर, हायर का मतलब होता है इनहेरिटर या फिर successor of a powerful family that had ruled Egypt and its empire for centuries. तो इनके जो बाप और दादा हैं, यानी इनके जो पूर्वज हैं, एंसेस्टर्स हैं, किसके? किंग टुट के, उन्होंने सालों साल कई सेंचुरीज तक इजिप्ट पर राज किया। और उसके बाद किंग टुट जब फाइनली आए तो वो 11 इयर्स के थे और उनको किंग बना दिया गया। और वो 18 एंड 19 इयर्स के ही थे और उनकी उस टाइम डेथ भी हो गई। तो उनकी शादी नहीं हुई और ना ही उनके कोई बच्चे थे। दैट मीन्स जब बच्चे नहीं थे तो आगे उनके कोई बेटा जो या उनका, उनकी फैमिली का कोई मेंबर किंग बन ही नहीं पाया, क्योंकि किंग टुट की शादी नहीं हुई और वो ऐसे ही उनकी डेथ हो गई। तो वो लास्ट हायर थे अपनी फैमिली के, यानी अपने पूरी फैमिली के आखिरी इंसान थे जो किंग बने थे और उसके बाद फैमिली आगे कंटिन्यू ही नहीं हो पाई। उनकी डायनेस्टी, उनका राज, उनका पार्ट, उनका खानदान वहीं ख़त्म हो गया। He was laid rest laden with gold and eventually forgotten. Laden का मतलब होता है लोडेड। तो वो बोल रहे हैं कि उनकी, उनकी जब डेथ हुई तो उनको गोल्ड से लोड करके उनको बरी किया गया, यानी जब उनकी डेथ हुई तो उनके, उनके साथ गोल्ड की बहुत सारी चीज़ें रखी, उनके जो कॉफिन्स थे, तीन तीन कॉफिन्स थे, वो भी गोल्ड के थे और बहुत सारी चीज़ें जो रिचेस थे, जूल्स थे, वो सब चीज़ें उनके साथ रखी गई। और इवेंचुअली जब उनकी डेथ हुई, उनको बरी किया तो दुनिया उनको भूल गई। इवेंचुअली फॉरगॉटन, यानी दुनिया ने किंग टुट को भुला दिया गया, यानी यहाँ पे उनकी स्टोरी ख़त्म कर दी दुनिया वालों ने।
Since the discovery of his tomb, अब टूम का मतलब क्या होता है? An enclosure to bury the deal, यानी कि बरी द डेड, यानी कि हिंदी में इसको हम किसी का मकबरा भी कहते हैं। तो इनकी जो टूम थी यानी इनका जो मकबरा था कब डिस्कवर हुआ था? 1922 में। The modern world has speculated, speculated का मतलब होता है formed a theory without evidence about what happened to him, उनके साथ क्या हुआ था। तो जो मॉडर्न वर्ल्ड है वो ये सोच रहा था कि क्या हो गया किंग टुट के साथ, with murder being the most extreme possibility. तो ये जो मॉडर्न वर्ल्ड है, कौन सा मॉडर्न वर्ल्ड? 1922 का जो मॉडर्न वर्ल्ड था उस वक्त वो लोग ये सोच रहे थे कि किंग टुट के साथ क्या हुआ। एक छोटा सा बच्चा, 11 साल का बच्चा किंग बना और 18-19 साल की एज में उसकी डेथ हो गई, और उसकी डेथ कैसे हुई किसी को कुछ पता ही नहीं चला, वो कैसे मरा। तो लोग ये सोच रहे थे उस टाइम, ये स्पेक्यूलेट कर रहे थे, यानी अनुमान लगा रहे थे कि उसकी डेथ कैसे हुई, and murder being the extreme possibility. तो लोग सोच रहे थे कि उनके दुश्मनों ने शायद उनका मर्डर कर दिया, ऐसा गेस लगा रहे थे लोग। Now, leaving his tomb for the first time in almost 80 years, Tut has undergone a CT scan that offers new clues about his life and death. अब ये एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको छोटी सी चीज़ और एक्सप्लेन कर देती हूँ ताकि आपके माइंड्स में कोई कंफ्यूजन ना रहे। सबसे पहले 1922 में हावर्ड कार्टर ने उनकी बॉडी को डिस्कवर किया था, यानी ढूंढा था। उसके बाद पूरे पूरे 80 इयर्स बाद, आफ्टर 80 इयर्स क्या हुआ, 1968 में उनकी जो बॉडी थी उसको एक एनाटॉमी प्रोफेसर ने बताया था कि यहाँ पे इसकी missing bones, missing breast bone और रिब्स जो है वो मिसिंग है बॉडी में से। उसके बाद 2005 में इनकी बॉडी को सिटी स्कैन में के थ्रू डाला गया इनकी बॉडी को। ये पूरा सीरीज चल रही है आपकी स्टोरी की, लेकिन जो हम स्टोरी रीड कर रहे हैं यहाँ पर वो चल रही है रिवर्स में, यानी वो पहले आपको 2005 का बताएंगे कि पहले सिटी स्कैन में गई, फिर आपको ले जाएंगे कि 1968 की बात में, और फिर ले जाएंगे कि 1922 में हावर्ड कार्टर ने उसको ढूंढा। तो जो पूरी स्टोरी है वो रिवर्स में चल रही है, तो आप कंफ्यूज मत होना, बहुत ईजी है। आप आराम आराम से एक उसको हिस्ट्री के तौर पे मत लेके चलिए, आप इसको स्टोरी के तौर पे लेके चलिए। एक एक वर्ड मीनिंग मैं आपको समझाऊंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड आई गारंटी यू कि जो ईयर्स हैं जैसे 1922, 1968, 2005, ये जो छोटे छोटे ईयर्स होते हैं हिस्ट्री में जो लोगों को लर्न करने पड़ते हैं, वो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आप सिर्फ वीडियो सुनते सुनते ही, मुझे सुनते सुनते ही आपको लर्न हो जाएंगे, तो टेंशन लेने की बच्चों कोई बात नहीं है।
तो ये जो हमारा है वो पूरा रिवर्स में चल रहा है। अब यहाँ हम पढ़ रहे हैं 2005 के इवेंट के बारे में, यानी कि जब उनका सिटी स्कैन हुआ था। तो स्टोरी अब रिवर्स में चलेगी। Now, leaving his tomb for the first time in almost 80 years, Tut has undergone, undergone a CT scan that offers new clues about his life and death. अब अपनी डेथ के बाद पूरे 80 साल बाद उनको उनके बॉडी को वहाँ से निकाला गया टूम से, यानी उनके मकबरे से, उन जहाँ पे उनको बरी किया गया था वहाँ से उनको निकाला गया और उनको किसके थ्रू डाला गया? सिटी स्कैन के थ्रू डाला गया। क्यों? क्योंकि वहाँ पे उन लोगों को इन्वेस्टिगेशन करनी थी कि उनकी बॉडी के बारे में, उनके उनका फेस कैसा दिखता था, उनकी डेथ कैसे हुई थी और सारी मिस्ट्रीज जो उनके उनके डेथ से रिलेटेड थी वो सब उस सिटी स्कैन के थ्रू पता चलेंगी। क्योंकि इस सिटी स्कैन में एक्सरेज निकलते हैं पूरी बॉडी के और जो वो इमेजेस निकलती हैं एक्सरे की वो पूरी थ्री डी इमेजेस होती हैं, यानी कि आप उस थ्री डायमेंशनल इमेजेस को हर तरह से देख सकते हो और स्टडी कर सकते हो। And provides precise data for an accurate forensic reconstruction of the boyish pharaoh. अब फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन का मतलब क्या होता है? The process of recreating the face of an individual. तो वो ये बोल रहे हैं कि जब उनकी डेथ हुई थी तो क्या हुआ था? आ, आ, लोगों ने फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन हुआ था। फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन का मतलब ये होता है जब किसी की डेथ हो जाती है तो जो क्राइम ब्रांच होती है जो पूरी बॉडी को स्टडी करती है तो उसे हम फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन की टीम बोलते हैं, जो पूरी डेड बॉडी को स्टडी करती है कि क्या हुआ था, कैसे डेथ हुई थी, क्या इनके बॉडी पे मार्क्स हैं, तो सब कुछ ये फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन करती है। तो ये बोल रहे हैं कि जो सिटी स्कैन से एक्सरेज निकली थी उन्होंने प्रिसाइज डेटा, काफ़ी सारा डेटा जो था वो किसको प्रोवाइड किया था? फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन को। और किसका प्रोवाइड किया था? बॉयश फारो का। बॉयश फारो क्यों बोला गया? क्योंकि वो बॉय थे, 18 से 19 साल की एज के थे जब उनकी डेथ हुई। एंड फारो क्यों? क्योंकि वो किंग थे और इजिप्ट में किंग को फारो कहा जाता है, और रूलर इन एंशिएंट इजिप्ट। आप अगर इस पिक्चर को देखेंगे तो इसमें जब उनकी डेड बॉडी थी तो ये ऐसा स्कल दिखता था। जब उसके बाद धीरे धीरे सिटी स्कैन हुआ तो ऐसा कलर, ऐसा कुछ फेस निकला। सिटी स्कैन की इमेजेस के थ्रू एक ग्रे कलर का फेस निकला कि इस तरीके के उनके कुछ फीचर्स थे, उनका फेस इस तरीके का दिखता था। An angry wind stirred dust devils as King Tut was taken from his resting place. अब स्टर्ड का मीनिंग क्या है? स्टर्ड का मीनिंग है मूव और cause to move slightly, slightly और घोस्टली का मीनिंग क्या है? ईरी एंड अननेचुरल। तो वो ये कह रहे हैं जब किंग टुट को उनकी डेड बॉडी को निकाला गया वहाँ से तो ऐसा लग रहा था, वो पूरा मौसम वहाँ पे डिस्क्राइब कर रहे हैं कि जब, क्योंकि इजिप्ट क्या है, इजिप्ट एक पूरी सैंड वाली जगह है, पूरा रेगिस्तान है, इसलिए यहाँ पे सैंड की बात बोली गई है। तो वो बोल रहे हैं कि जब उनको निकाला गया तो एक एंग्री विंड, ऐसा लगा था कि हवा गुस्से में आ गई और बहुत तेज़ तेज़ चल रही है, क्योंकि किंग टुट को उनकी रेस्टिंग प्लेस यानी वो जगह जहाँ वो रेस्ट कर रहे हैं, अपनी डेथ हो चुकी है और वहीं पे उनको रख दिया गया, उनको वहाँ से डिस्टर्ब कर दिया गया, उठाया है, निकाल दिया गया है। तो ऐसा लग रहा था कि बहुत कुछ घोसली हो रहा है, यानी जैसे कुछ भूतिया हो लग रहा था उन लोगों को कि कुछ अननेचुरल चीज़ें हो रही हैं। जो डस्ट थी ऐसा लग रहा था उसमें कोई डेविल है, यानी उसमें कोई राक्षस आ गया है और वो घूमे जा रही थी, डस्ट हर जगह उड़ रही थी क्योंकि किंग टुट को वहां से डिस्टर्ब कर दिया, यानी हमने वहां से उनको उन्होंने निकाल दिया था। Here the grave, resting place का मतलब क्या है? ग्रेव, यानी उनके कबर में से जब उनको निकाला। In the ancient Egypt cemetery a large burial ground known as a valley of the kings. ये इजिप्शियन सिमेट्री क्या है? अ लार्ज ब्यूरियल ग्राउंड, एक बड़ा सा ग्राउंड है जहाँ, और उसको हम वैली ऑफ द किंग्स बोलते हैं। तो वो यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो बड़े-बड़े किंग्स थे इजिप्ट के और जितनी भी रॉयल फैमिलीज के लोग थे उनको उनको ममीफाई कर दिया जाता था और उनको उनके कॉफिन में डाल के बरी कर दिया जाता था। और कहाँ किया जाता था? इजिप्शियन सिमेट्री में। इजिप्शियन, इजिप्ट में एक बड़ा सा ग्राउंड है और उस ग्राउंड को क्या कहते हैं? Valley of the kings. यहाँ पे जितने भी किंग्स हैं उनकी बॉडी को क्या किया जाता है? बरी किया जाता है। वहाँ पे इस तरीके के पिरामिड्स होते हैं, इस तरीके के पिरामिड्स होते हैं और यहाँ पे इस, ये जो पिरामिड होता है ये रॉक का होता है, इसको कट कर करके एक छोटा सा अंदर क्या बनाया जाता है? रूम बनाया जाता है, एक बहुत छोटा सा रूम, बस इतने ही रूम जहाँ पे बस एक दो लोगों के खड़े होने की स्पेस होती है और वहाँ पे बीच में उनकी टूम्ब होती है, यानी उनका मकबरा होता है। और कहाँ होता है? नीचे होता है, ज़मीन से 26 फीट नीचे उन लोगों का मकबरा होता है। तो किंग टुट के साथ भी एग्जैक्टली यही था, उनके, उनका जो, आ, उनका जो टूम था वो वैली ऑफ द किंग्स में था, वहीं पे जहाँ पे सारे किंग्स की ममीज को बरी किया गया था। तो एग्जैक्टली उनके, उनका भी ऐसा एक पिरामिड रहा होगा जहाँ पे उन्होंने रॉक कट करके अंदर से एक छोटा सा रूम टाइप बनाया होगा और नीचे जाके 26 फीट नीचे जाके, ज़मीन के नीचे जाके उनकी बॉडी को रखा गया होगा। तो यहाँ पे उन्होंने क्या एक्सप्लेन किया है, जब उनको उनकी बॉडी को निकाला गया तो वहाँ पे ईरी हो गया था। ईरी का यानी कि बहुत घोस्टली फीलिंग आ रही थी क्योंकि धूल और हवा हर जगह उड़ना स्टार्ट हो गई थी। अब वैली ऑफ द किंग्स कहाँ है ये मैं आपको मैप पे भी बताऊंगी। ये है पूरा अफ्रीका का कॉन्टिनेंट, जहाँ पे इजिप्ट कंट्री ये रही, ये है उसका कैपिटल कैरो, और ये जो आपको छोटा सा स्टार बना हुआ दिख रहा है ये है वैली ऑफ द किंग्स। तो यहीं पे वो, वो यही वो प्लेस है जहाँ पे सारे किंग्स की ममीज को बरी किया गया और किंग टुट की भी ममी को यहीं पे बरी किया था।
Dark bellied clouds had scudded across the desert sky all day and now were veiling the stars in a casket grey. Dark bellied का मतलब जो डार्क इन कलर है और स्कडेड अक्रॉस का मतलब होता है मूव्ड क्विकली, जो जल्दी जल्दी चलते हैं। वेलिंग का मतलब कवरिंग, किसी चीज को कवर करना। तो वो यहाँ, और कैस्केट ग्रे का मतलब है the grey clouds were like a grey coloured casket which contain the stars. The stars are like jewels which are kept in the casket. तो यहाँ पे वो ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं, ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ का मौसम डिस्क्राइब हो रहा है। कहाँ का? वो वैली ऑफ द किंग्स की जो जगह है जहाँ पे किंग टुट की टूम है। जब उनको वहाँ से निकाला गया तो धूल उड़ रही थी और ऐसा लग रहा था कुछ भूत आ गया है। और ये बताने कि आसमान कैसा था, आसमान में डार्क बेलीड क्लाउड्स यानी काले काले घने बादल थे और डेजर्ट स्काई था, नीचे डेजर्ट था और ऊपर स्काई था। और ये बता रहे हैं कि जो डार्क क्लाउड्स हैं दे वर स्कडेड अक्रॉस, यानी तेज तेज मूव कर रहे थे आसमान में और वेल कर रहे थे, यानी कवर कर रहे थे किसको? जो आसमान में जितने भी स्टार्स हैं, आकाश में जितने भी तारे हैं उनको कवर कर रहा था। कौन? ये ब्लैक क्लाउड्स कवर कर रहे थे, व्हील कर रहे थे यानी कि कवर कर रहे थे। और ऐसा लग रहा था कि वहां पर कैस्केट ग्रे है, कैस्केट यानी एक बास्केट टाइप की होती है। तो यहाँ पे क्लाउड्स को वो लोग एक बास्केट से कंपेयर कर रहे हैं और बताना है कि जो क्लाउड्स थे वो बास्केट जैसे लग रहे थे और उसके अंदर स्टार्स रखे हुए हैं। और स्टार्स को किससे कंपेयर किया? जूल्स। उनको लग रहा था जो सितारे हैं वो ऐसा लग रहा था कि हीरे मोती जवाहरात हैं। तो कैसा लग रहा था? वो ब्लैक क्लाउड्स आसमान में घूम रहे हैं तेज तेज और किसको कवर कर रहे हैं? सारे स्टार्स को। और स्टार्स कैसे दिख रहे हैं? सारे जूल्स और सारे हीरे मोती जवाहरात दिख रहे हैं। और नीचे पूरा डेजर्ट एरिया है। कहाँ पे? वैली ऑफ द किंग्स में। It was 6 PM on 5 January 2005। तो अब सिर्फ अब बता रहे हैं कि वो सिटी स्कैन कब हुआ था? 5 जनवरी को हुआ था। और शाम के कितने बज रहे थे? 6 बज रहे थे जब उनको वहां से निकाला गया और प्रोसेस के लिए, सिटी स्कैन के प्रोसेस के लिए ले जाया गया। The world's most famous mummy glided head first into a CT scanner brought here to probe the medical uh, brought here to probe the lingering medical mysteries of the little understood young ruler who died more than 3300 years ago. तो यहाँ पे वो बता रहे हैं कि जो वर्ल्ड की सबसे फेमस ममी है, किसकी ममी? किंग टुट की ममी, वो ग्लाइड करी गई, यानी कि कंटिन्यूस मोशन में चलाई गई। जैसे कि अगर आप इस पिक्चर में देखेंगे तो यहाँ पे किंग टुट की ममी को वो लोग किस में डाल रहे हैं? सिटी स्कैनर मशीन में डाल रहे हैं। और जब सिटी स्कैन होता है तो बॉडी ऐसे, बॉडी को एक वहाँ पे स्ट्रेचर टाइप पे वहाँ पे लिटा दिया जाता है और यहाँ पे मशीन होती है जिसमें हेड फर्स्ट जाता है, यानी कि बॉडी का हेड फर्स्ट जाता है और फिर धीरे धीरे पूरी बॉडी और लेग्स अंदर की तरफ जाते हैं, मशीन के अंदर चले जाते हैं। और ग्लाइडेड यानी कि कंटिन्यूसली मूव होता है वो स्ट्रेचर और अंदर मशीन के चले जाते हैं, तो इस इसलिए यहाँ पे ग्लाइडेड वर्ड यूज़ किया गया, जिसमें हेड फर्स्ट जाता है सिटी स्कैनर में। ब्रॉट here to probe, यहाँ पे क्यों लाया गया था सिटी स्कैनर मशीन में उनकी बॉडी को, उनकी मम्मी को प्रोब करने के लिए, यानी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए और फाइंड आउट करने के लिए the lingering medical mysteries. Lingering यानी लॉन्ग लास्टिंग, जो बहुत समय से चलती आ रही है, कोई रहस्य जो काफ़ी समय से सॉल्व नहीं हुआ है, तो उसी को सॉल्व करने के लिए उनकी बॉडी को सिटी स्कैनर में डाला गया था। और किसकी बॉडी को? This young ruler, young ruler यानी जो 18-19 ईयर्स में जो किंग टुट, जो फारो है, हमारे किंग है, जिनकी डेथ हो गई, उनको डाला गया। और इनकी डेथ को कितने साल हो गए थे? 3300 साल हो गए थे। 3300 years ago he was died. तो इस उनको वहां पे सिटी स्कैनर मशीन में लाया गया। All afternoon the usual line of tourists from around the world has descended. जिस दिन उनका सिटी स्कैन हो रहा था वहां पे उनकी बॉडी को निकाल दिया गया था और ये बात बिल्कुल सनसनी की तरह फैल गई। तो वहां पे जितने भी लोग थे, टूरिस्ट थे, वो सब आ गए कि हमको, हमें भी किंग टुट की टूम को देखना है। तो वहाँ पे वो लोग इस तरीके से, जैसे मैंने आपको बताया था, छोटा सा वॉल था, छोटा सा रूम है जहाँ पे कुछ वॉल्स हैं और दो तीन लोगों के खड़े होने की ही वहाँ पे स्पेस हो पाती है और बीच में उनका टूम है जहाँ पे उनकी बॉडी को रखा गया था। तो वो बता रहे हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे वहाँ पे आए थे और वो लोग क्या कर रहे थे, देखने आए थे। एंड हैड डिसेंडेड यानी कि मूव्ड और gathered into the cramped, very small to fit into, rock cut, made by a rock by cutting. ये सब इनके मीनिंग्स है जो हाईलाइटेड है, ये सब इन वर्ड्स के मीनिंग्स हैं। Tomb some 26 feet underground to pay their respect. तो जितने भी टूरिस्ट वहाँ पे थे वो सब आए हुए थे हमारे उनके पूर्वज किंग को, उनके किंग टुट को देखने के लिए, उनके मकबरे को, उनके टूम को देखने के लिए आए थे। और क्यों आए थे? टू पे हिम रिस्पेक्ट, उनकी रिस्पेक्ट में आए थे देखने के लिए। ऑल्सो ये जो रूम है, छोटा सा रूम है, ये रॉक कट है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि वहाँ पे वैली ऑफ द किंग्स में वहाँ पे इस तरीके से पिरामिड्स होते हैं और रॉक के बने होते हैं, पत्थर के बने हुए रहते हैं, तो इनको काट काट के अंदर एक रूम बनाया जाता है। और क्या बताया, और वो जो रूम होता है वो बहुत छोटा सा होता है। मैंने जैसे कि बता, आपको बताया था कि बहुत छोटा सा, कुछ एक दो लोगों के खड़े होने की जगह होती है और बस बीच में यहाँ पे उनका मकबरा होता है, यानी कि वहाँ पे वो प्लेस जहाँ पे उनको बरी किया जाता है। और नीचे 26 फीट नीचे होता है और ये जो रूम होता है अंडरग्राउंड होता है, यानी 26 फीट ज़मीन के अंदर होता है और वहाँ पे किंग की मम्मी को बरी किया जाता है, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं।
They gazed at the murals, the walls of the burial chamber and peered at the Tut's gilded face, the most striking feature of his mummy-shaped outer coffin lid. अब यहाँ पे गेज का मतलब क्या है? गेज का मतलब है to look in surprise और इन एडमिरेशन। जब आप किसी चीज़ को गेज करते हो यानी बहुत हैरानी से देखते हो और घूरते हो कि ये क्या चीज़ है। म्यूरल्स यानी कि पेंटिंग्स और other artworks executed directly on the wall. तो जो उनका रूम था वहाँ पे म्यूरल्स थे, यानी कि जो वॉल्स थी साइड में चार दीवारें थी, वहाँ पे किंग टुट से रिलेटेड पेंटिंग्स बनी हुई थी और आर्ट वर्क किया हुआ था, तो उसे हम म्यूरल्स कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिखा है गिल्डेड। गिल्डेड का मतलब है covered with a thin sheet और कोटिंग ऑफ गोल्ड। तो जो उनका कॉफिन था, जो उनका बक्सा था जिसमें उनको डाला गया था, उनकी बॉडी को रखा गया था, वो गिल्डेड था, यानी पूरी परत चढ़ी हुई थी उस पर गोल्ड की। जैसे कि आप इस पिक्चर को देख रहे हैं, ये जो है ये किंग टुट का कॉफिन है और ये ऊपर से इसका मान लीजिए लिड है, यानी कि ढक्कन है। इसको खोलेंगे तो इसके अंदर किंग टुट की बॉडी पाई जाएगी। तो जितने भी टूरिस्ट थे इसको गेज कर रहे थे, यानी कि इस पूरे बॉक्स को घूर घूर के देख रहे थे कि इसकी कि पूरा ये जो कॉफिन है, जो ऊपर का कवर है, पूरा गिल्डेड है, यानी गोल्ड की परत इस पर पूरी चढ़ी हुई है, पूरा गोल्ड का कॉफिन है ये। The most striking prominent feature of his mummy shaped outer coffin lid. तो ये जो ममी का शेप है, ये जो पूरा कॉफिन है, ये किस शेप में बनाया है? एक ममी के शेप का बनाया है। तो वो कह रहे हैं कि उसका जो फेस था, जो उसका कॉफिन के जो ढक्कन पे जो फेस बना हुआ था गोल्ड का, वो उसका सबसे स्ट्राइकिंग और प्रोमिनेंट फीचर था, यानी सबसे ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा था और उभर के आ रहा था, जो सबसे नज़र जिस पे हम, हम सब टूरिस्ट की जा रही थी। तो इस चीज़ को वो बहुत ध्यान से देख रहे थे और गेज कर रहे थे, यानी घूर के देख रहे थे। ऑल्सो वो म्यूरल्स भी देख रहे थे, जो साइड में पेंटिंग्स लगी हुई थी, वहाँ पे किंग टुट के बारे में पेंटिंग्स और उनकी, आ, कुछ आर्ट वर्क किया हुआ था, उसको भी सारे टूरिस्ट देख रहे थे वहाँ पे। Some visitors read, read from guidebooks in a whisper. अब कुछ विजिटर्स जो टूरिस्ट थे वहाँ पे गाइड बुक्स लेके आए थे और उसमें से पूरा रीड कर रहे थे और आपस में विस्पर कर रहे थे, यानी speak in a low voice, धीरे धीरे फुसफुसाहट कर रहे थे, धीरे धीरे आवाज़ में बात कर रहे थे कि अरे अच्छा ऐसे था। उस पूरी गाइड बुक में एक तरीके की किंग टुट की पूरी हिस्ट्री लिखी हुई थी। इस तरीके से अगर आप देख सकते हैं। Others stood silently, perhaps pondering Tut's untimely death in his late teens, or wondering with a shiver if the pharaoh's curse, death or misfortune falling upon those who disturbed him was really true. तो यहाँ पे पॉन्डरिंग का मतलब होता है थिंक अबाउट समथिंग केयरफुली। जब आप किसी बारे में बहुत ध्यान से सोच रहे हो तो उसे हम कहते हैं पॉन्डरिंग। तो यहाँ पे जो अदर्स थे, अदर्स यानी कौन, जो दूसरे टूरिस्ट थे, वो खड़े हुए थे शांति से और आराम से एक दूसरे से बात कर रहे थे, अपनी गाइड बुक्स पढ़ रहे थे और सोच रहे थे कि जिन लोगों ने किंग टुट की बॉडी को डिस्टर्ब किया, यानी उसकी रेस्टिंग प्लेस जहाँ पे वो रेस्ट कर रहे थे, डेथ होके वहाँ पे उन शांति से वहीं पे थे, उनको वहाँ से उठाया और डिस्टर्ब किया, तो उनको कहीं कर्स यानी श्राप तो नहीं लग जाएगा। ऐसा कहा जाता है कि किंग टुट की जो ममी थी, पूरी जो बॉडी थी, उसके ऊपर लिखा था कि जो भी किंग टुट को डिस्टर्ब करेगा उसको बहुत मिसफॉर्चून फेस करना पड़ेगा, यानी बुरी किस्मत को फेस करना पड़ेगा, या उसकी डेथ हो जाएगी या उसकी मौत हो जाएगी जिसने भी डिस्टर्ब किया। तो ये जो टूरिस्ट थे उसी बारे में खड़े होकर बात कर रहे थे, चर्चा कर रहे थे, डिस्कशन कर रहे थे आपस में कि किस, जिसने भी कहीं ऐसा तो नहीं होगा जिसने भी उनकी बॉडी को डिस्टर्ब किया, उनको उनकी रेस्टिंग प्लेस से निकाला, उनको फारो यानी किंग का कर्स, श्राप तो नहीं लग जाएगा। और शिवर कर रहे थे यानी डर रहे थे, कांप रहे थे ये बात सोच के कि कहीं ऐसा हो तो नहीं जाएगा, कहीं उनको उनकी डेथ तो नहीं हो जाएगी, कहीं उनको कोई मिसफॉर्चून यानी उनकी बुरी किस्मत तो नहीं हो जाएगी जिन लोगों ने उनको डिस्टर्ब किया। और क्या ये जो बात है, क्या ये रियली ट्रू है, क्या ये सच है, ऐसा होगा क्या उनके साथ? तो ये सब टूरिस्ट आपस में खड़े होकर डिस्कशंस कर रहे थे। The mummy is in very bad condition because of what Carter did in 1920s, said Zahi Hawass, Secretary General of Egypt's Supreme Council of Antiquities, as he leaned over the body for a first long, for a long first look. तो ज़ही हवस जो कि यहाँ पे सेक्रेटरी हैं, जनरल सेक्रेटरी जनरल है सुप्रीम इजिप्ट की सुप्रीम काउंसिल के, वो ये कह रहे हैं कि जो बॉडी है, किंग टुट की बॉडी है, वो बहुत बुरी कंडीशन में है, पूरी डैमेज हो चुकी है। और क्यों हुई है? क्योंकि नाइनटीन ट्वेंटीज़ में या 1922 में रॉबर्ट ये हावर्ड कार्टर ने क्या किया था, उनकी बॉडी को डैमेज कर दिया था। जैसे कि मैंने बताया था, चिजल की मदद से उन्होंने पूरे लिम्स काट लिए थे उनके, यानी कि हाथ, पैर, सर सब अलग कर दिया था। और क्या किया था, जिसकी वजह से उनकी ब्रेस्ट बोन, रिब्स सब निकल गई थी उनकी बॉडी से। तो इसीलिए वो कह रहे हैं, यहाँ पे बता रहे हैं कि बहुत ज़्यादा उनकी बॉडी को डैमेज कर दिया था। और कौन कह रहे हैं? ज़ही हवस। और ज़ही हवस ये बात क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इनकी सिटी स्कैन होने के बाद ज़ही हवस वो फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने उनकी बॉडी को पहला लुक दिया, यानी पहली बार देखा। तो इसीलिए उन्होंने बोला कि बॉडी बहुत बुरी तरीके से डैमेज हो गई है। इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे पिक्चर में। Carter, Howard Carter, that is, was a British archaeologist who in 1922 discovered Tut's tomb after years of futile searching. अब फ्यूटाइल का मतलब क्या होता है? Pointless, incapable of producing the result of something. Futile मतलब जिस चीज़ में कोई पॉइंट नहीं होता, आपने बहुत मेहनत करी और उस मेहनत, उस एफर्ट का कोई रिजल्ट नहीं निकला, वेस्ट चला गया। फ्यूटाइल को मतलब आप वेस्ट चीज़ से भी रिलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि कौन है अब Howard Carter. The picture which you can see on my left is Mister Howard Carter. यहाँ पे बता रहे हैं कि कार्टर और पूरा नाम है उनका हावर्ड कार्टर। यही वो पर्सन थे, यही वो आर्कियोलॉजिस्ट थे, जो हिस्टोरियन थे, जिन्होंने 1922 में क्या किया, किंग टुट की बॉडी को डिस्कवर किया और ढूंढा। और फ्यूटाइल सर्चिंग, यानी जितना भी उन्होंने सर्च किया, ढूंढा, सब किया, बहुत सालों तक इन्होंने मेहनत करी, तब जाके उनको यहाँ पे किंग टुट की body milli. Its contents, though hastily ransacked in, uh, ransacked in were surprisingly complete. तो हेस्टिली का मतलब क्या होता है? स्विफ्टली, यानी जो चीज़ बहुत जल्दबाजी में जल्दी जल्दी करी जाती है उसको हम हेस्टिली कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे रैनसैक्ड एक वर्ड है जिसका मीनिंग है raid, go through a place to steal और डैमेज समथिंग। जब आप किसी जगह पे चुपचाप जाते हो और वहाँ से चीज़ों को चुरा लेते हो और स्टील कर लेते हो उसे, या डैमेज कर देते हो उसे, वहाँ पे जाके ख़राब कर देते हो, तो उसे हम रैनसैक्ड कहते हैं। एंटिक्विटी यानी कि ओल्डनेस, यानी बहुत पुराना। तो यहाँ पे बोल रहे हैं इट्स कंटेंट्स। इट्स कंटेंट्स का मतलब क्या है, या जो इट्स कंटेंट्स लिखा है इसका मतलब क्या है? इट्स कौन है? इट्स यानी कि जो वहाँ पे किंग टुट की बॉडी जो थी, उसका जो कॉफिन था, उसका जो डेड बॉडी थी और उसके साथ जो भी चीज़ें रखी गई थी, जैसे कि मैंने आपको बताया था बहुत सारा गोल्ड रखा गया था, ज्वेलरीज रखी गई थी, प्रेशियस स्टोन्स रखे गए थे और जितनी भी महंगी महंगी एक्सपेंसिव सब चीज़ें रखी गई थी, उन वो सबको हम कंटेंट्स बोलते हैं। तो इट्स मतलब किंग टुट की बॉडी के साथ कंटेंट्स, यानी जो भी सारी थिंग्स, जो भी सारे सामान वहाँ रखे गए थे वो सब क्या थे, वर सरप्राइजिंगली कंप्लीट। वो सब सरप्राइजिंगली जो एंटीक्विटी, एंटिक्विटी है, जो एंटीक चीज़ें हैं, बड़ी पुर-, बहुत पुरानी पुरानी गोल्ड की चीज़ें, बहुत पुराने पुराने जितने भी वहाँ पे जूल्स हैं यानी प्रेशियस स्टोन्स हैं, वो सब वहाँ पे कंप्लीट थे। ये सरप्राइज की बात है। कौन कह रहा है ये, ये लाइंस कौन कह रहा है? मिस्टर ज़ही हवस कह रहे हैं। और मिस्टर ज़ही हवस ये बात क्यों कह रहे हैं? क्योंकि वो बहुत टेंस थे कि जो बॉडी है वो ख़राब कर दी गई, वो एक एंटीक बॉडी है, एक बहुत पुरानी बॉडी और किंग की बॉडी है जिसको डैमेज कर दिया गया। तो वो कह रहे थे कि भले डैमेज किया बट सरप्राइजिंगली एक बात बहुत अच्छी है कि सारे जो कंटेंट्स थे वो कंप्लीट है, यानी उसमें गोल्ड की जितनी भी चीज़ें रखी हुई थी वो सब वैसी की वैसी ही थी, कुछ भी चुराया उसमें से नहीं गया था। They remain the richest royal collection ever found and have become part of the Pharaoh's legend. अब वो ये कह रहे हैं कि ये सब, ये सब जितनी भी चीज़ें हैं जो भी उसमें से निकली गई थी, गोल्ड निकाली गई थी, गोल्ड की सब चीज़ें, वो रिचेस्ट रॉयल कलेक्शन का पार्ट बन गई है। यानी कि रॉयल कलेक्शन, जितनी भी रॉयल चीज़ें उसका सब ये पार्ट है और ये बहुत एंटीक हैं, इसको ख़रीदा या बेचा नहीं जा सकता, ये रॉयल कलेक्शन का पार्ट है, एंटीक चीज़ें हैं।
एंड वो फारोस के लेजेंड का पार्ट है। फारोस का लेजेंड यानी कि फारो की जो स्टोरी है, फारो कौन, किंग टुट की जो ये कहानी चल रही है, ये उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। क्या उसकी सब चीज़ें जो उसके साथ वहाँ पे रखी गई थी। Stunning artifacts in gold, their eternal brilliance meant to guarantee resurrection, caused a sensation at the time of the discovery and still get the most attention. अब रिसरेक्शन का मतलब क्या होता है? रेस्टोरेशन टू लाइफ। किसी भी चीज़ को अगर आप देखो और ऐसा लगता है कि वो चीज़ जिंदा हो जाएगी, अलाइव हो जाएगी, यानी एक नॉन लिविंग थिंग जो जिंदा हो जाएगी, उसे हम रिसरेक्शन कहते हैं। तो यहाँ पे अब क्या बताया जा रहा है, उन सारी चीज़ों के बारे में, उन सारे कंटेंट्स के बारे में जो मिले गए थे किंग टुट की बॉडी के साथ। तो वो कह रहे हैं बहुत स्टनिंग आर्टिफैक्ट्स, आर्ट की बहुत सारी चीज़ें उसमें से मिली गई थी, गोल्ड मिला गया था, और इटर्नल ब्रिलियंस यानी कि कभी ना भूलने वाला ब्रिलियंट चीज़ें वहाँ पे उसमें मिली गई थी। और वो गारंटी कर रही थी, यानी उन चीज़ों को जब हम देख रहे थे तो ऐसा लग रहा था हमें कोई गारंटी कर रहा है कि ये रिसरेक्शन हो जाएगा, यानी जिंदा हो जाएंगी। जैसे वहाँ गोल्ड की उनकी चप्पल्स भी, जो उनके फुटवेयर्स रखे गए थे वो भी गोल्ड के रखे गए थे, तो ऐसा उनको देख के लग रहा था कि ये अभी जिंदा हो जाएगा। Cause the sensation at the time of discovery. तो जब 1922 में डिस्कवरी हुई किंग की बॉडी की, तो ये सब चीज़ों ने एक सनसनी, एक सेंसेशन आ गई लोगों में कि लोगों में बातचीत चर्चा हो गई कि अरे इतना गोल्ड का ऐसे मिला है उसमें से, अरे इतना गोल्ड का उसमें से वैसा मिला है। तो उस वक्त लोगों के बीच में क्या हो गई थी, एक सनसनी छा गई थी, यानी कि एक बात, बात ये बिल्कुल लोग भूल ही नहीं रहे थे। And still get the most attention. और आज भी, आज की डेट में भी वो सब चीज़ों के बारे में जो कि गोल्ड की थी, इतनी प्रेशियस थी, आज भी उन्हें उतनी अटेंशन और इतनी सराहना मिलती है। But Tut was also buried with everyday things he'd want in the afterlife, board games, a bronze razor, linen undergarments, cases of food and wine. अब किंग टुट के साथ ये प्रेशियस चीज़ें तो थी, जैसे गोल्ड हो गया, गोल्ड के चप्पल्स हो गए, बहुत सारे सभी एंटीक चीज़ें और एक्सपेंसिव चीज़ें तो थी, लेकिन आफ्टर लाइफ यानी लाइफ आफ्टर डेथ, जो मैंने आपको बताया था कि जो इजिप्ट के लोग हैं वो आफ्टर लाइफ के कॉन्सेप्ट में बिलीव करते हैं और वो ये सोचते हैं कि इनके साथ वो सारी ज़रूरत की चीज़ें रखी जाएंगी इनकी डेड बॉडी के साथ, जो इनकी डेथ के बाद जब इनकी सोल दूसरी जगह जाएगी, वहाँ पे उनकी सोल यानी उनकी आत्मा कहीं और चली जाएगी, तो वहाँ पे उनको सब चीज़ें काम आएंगी। तो क्या-क्या रखा गया था? बोर्ड गेम्स रखे गए थे, एक ब्रॉन्ज का रेजर रखा गया था, लिनन के अंडरगारमेंट्स रखे गए थे, केसेस ऑफ फूड रखे गए थे और वाइन भी रखी गई थी।
After months of carefully recording the pharaoh's funerary treasures, Carter began with began investigating his three nested coffins. अब फ्यूनरी ट्रेजर्स यानी कि डेथ के टाइम जो ट्रेजर, जो खजाना उनकी बॉडी के साथ मिला गया था, वो उसे फ्यूनरी ट्रेजर्स कहते हैं। तो वो ये बोल रहे हैं कि सबसे पहले महीनों तक, महीनों तक कार्टर ने 1922 के बाद जब डिस्कवर किया तो आफ्टर मंथ्स उसने सिर्फ किस पे इन्वेस्टिगेशन किया, ये फ्यूनरी ट्रेजर्स पे, जो सब गोल्ड की चीज़ें मिली थी, जो सामान मिला था, उन पे उसने क्या किया, पूरी रिसर्च करी, पूरा सब कुछ टेस्ट किया कि क्या चीज़ें, कब की चीज़ें, सब कुछ इसके बारे में इन्वेस्टिगेट किया। उसके बाद कार्टर ने क्या शुरू किया, व्हाट ही बिगैन इन्वेस्टिगेटिंग, उसका three nested coffin. Three nested coffin समझिए क्या होता है। एग्जैक्टली ऐसे ही उनका कॉफिन था। ये सबसे नीचे एक बड़ा सा कॉफिन है, यानी वो बक्सा है जिसपे जो गोल्ड का था, और उसके बाद एक और बक्सा है, एक और बॉक्स है, यानी कॉफिन है जो कि गोल्ड का था। और इमेजिन कर लीजिए कि यहाँ पर एक और ऐसा बॉक्स होगा, वो भी गोल्ड का कॉफिन होगा। तो यहाँ पे वो बोल रहे हैं कि उनका जो थ्री नेस्टेड था, यानी थ्री लेयर गोल्ड कॉफिन था, जिसमें से उनकी बॉडी हमें मिली। अब इसके ऊपर ने कार्टर ने इन्वेस्टिगेशन करना स्टार्ट करी इसके बारे में। इसमें सबसे पहले क्या था, किंग टुट की बॉडी थी, फिर इस बॉक्स को इस बड़े बॉक्स में रखा गया, और फिर इस बड़े बॉक्स को इस सबसे बड़े बॉक्स में रखा गया। तो इसी को हम क्या कह रहे हैं, थ्री नेस्टेड कॉफिन। तो three coffins placed one in another in order of decreasing size. The innermost coffin houses the body of the king. और इनरमोस्ट जो सबसे अंदर है वहीं पर क्या है, किंग टुट की बॉडी है। ओके, ओपनिंग द फर्स्ट, जब पहला कॉफिन का लेयर उन्होंने ओपन किया, ही फाउंड अ श्राउड। उनको क्या मिला उसमें से, एक श्राउड, यानी कि एक कपड़ा जिससे डेड बॉडी को कवर करते हैं, वो कपड़ा मिला। श्राउड यानी कि a length of cloth in which a dead person is wrapped, यानी कि उसको पूरा लपेटा जाता है। तो पहले कॉफिन के जो में से उनको क्या मिला, एक श्राउड, ये कपड़ा मिला। Adorned with garlands of willow, adorned यानी decorated with garlands of willow. अब ये जो पूरी चीज़ें थी ये सब डेकोरेटेड थी, सजी हुई रखी गई थी। क्यों? क्योंकि एक किंग के लिए उन्होंने ये सब चीज़ें रखी थी, तो बहुत रिस्पेक्ट से और डेकोरेट करके रखी गई थी। क्या क्या चीज़ें मिली थी? गार्लैंड्स ऑफ विलो। विलो क्या होता है, जब हमने कई बार देखा होगा कि जब किसी की डेथ हो जाती है, यूजुअली क्रिश्चियंस में हमें ये देखने को मिलता है, एक राउंड ऐसा होता है और यहाँ पे सारे फ्लावर्स लगे रहते हैं पूरे, यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे फ्लावर्स, फूल, पत्तियाँ ऐसे इसके पूरे बॉर्डर में ऐसे लगी रहती, फ्लावर्स, लीव्स ऐसे लगे रहते हैं, तो इसको हम विलो कहते हैं। और लोग वहाँ पे डेड बॉडी के ऊपर जाके इस तरीके से इसको रख देते हैं। तो ये वहाँ पे मिली थी उसकी डेड बॉडी में से।
A wreath of flowers and leaves, इसी को हम विलो कहते हैं। एंड ऑलिव लीव्स ऑल्सो क्या मिला था? ऑलिव की पत्तियां मिली थी। वाइल्ड सेलरी यानी कि पत्तियां, फूल पत्तियां, ये सब। लोटस के petals and corn flowers. The faded evidence of a burial in March और अप्रैल अप्रैल। ना यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और यहाँ से एक क्वेश्चन भी आ सकता है आपके एग्जाम में। वो कह रहे हैं कि जितनी भी चीज़ें मिली थी, corn flowers, lotus petals, willow, garland of willow, olive leaves, wild celery, ये सारा एक फेडेड एविडेंस है, यानी कि एक धुंधला एविडेंस मिलता है कि ये सारी चीज़ें कब पाई जाती हैं, in the month of March और अप्रैल, जिससे ये अनुमान लगाया, ये अंदाज़ा लगाया कार्टर ने कि जो डेथ थी किंग टुट की वो अर-, वो किस महीने में हुई होगी, जब भी हुई थी अप्रैल और मार्च के महीने में, क्योंकि ये सारी चीज़ें cornflowers, petals, lotus petals, olives, willow of the garlands of willow, ये सब चीज़ें कब पाई जाती हैं, इन्हीं मंथ्स में। तो दैट मीन्स इन्हीं मंथ्स में किंग टुट की डेथ हुई थी। When he finally reached the mummy, though he ran into trouble. अब ममी क्या है? वही जो मैंने आपको बताया था, a body of a human being या फिर animal that has been ceremonially preserved and wrapped in bandages. तो किसी इंसान या किसी भी एनिमल की जब बॉडी को आप बैंडेजेस से पूरा रैप करके प्रिजर्व करके रखते हो, उसे हम ममी कहते हैं। ये कॉन्सेप्ट यूजुअली ममीफिकेशन का जो है ये इजिप्ट में होता है। तो वो कह रहे हैं कि जैसे ही वो ममी तक पहुंचे, कौन? हावर्ड कार्टर, उनको वो एक प्रॉब्लम में आ गए, एक ट्रबल में आ गए। उनको क्या हुई, एक प्रॉब्लम हो गई। अब वो क्या प्रॉब्लम थी वो अब हम आगे देखते हैं। सी यहाँ पे पिक्चर में दिख रहा है कि वो यहाँ पे पहुंच गए हैं अब मम्मी तक, कौन? हावर्ड कार्टर। अब आगे कुछ प्रॉब्लम्स उनको फेस करनी पड़ी। The ritual resins had hardened, cementing Tut to the bottom of a solid gold coffin. अब रिचुअल क्या होता है? Here the resins used in the ceremony of mummification, यानी कि रिचुअल्स यानी वो सारे ट्रेडिशंस जो ममिफिकेशन करने में यूज हुए थे, उसी का एक रिचुअल रेजिन्स भी था। रेजिन्स मैंने वही बताया था, जैसे चीड़ के पेड़ में से क्या निकलता है, एक स्टिकी चिपचिपा सब्सटेंस निकलता है जिससे गम बनता है। तो एग्जैक्टली उस ज़माने में शायद यही हुआ होगा कि उन्होंने पेड़ में से, इतने साल पहले ये नेचुरल चीज़ें यूज़ होती हैं, तो उन्होंने भी ऐसा रेजिन यूज़ किया था, एक sticky flammable substance that is insoluble in water. तो ये पानी में घुलता भी नहीं है, ऐसा सब्सटेंस है। तो इन्होंने उससे पूरा ममीफिकेशन किया और पूरा रिचुअल यानी अपने ट्रेडिशंस फॉलो किए किंग टुट की बॉडी के लिए। अब प्रॉब्लम क्या फेस करनी पड़ी हावर्ड कार्टर को जब वो बॉडी तक पहुंचे, जो बॉडी थी वो बहुत हार्डेंड हो गई थी, यानी बिल्कुल कड़क हो गई थी, और जो गोल्ड का कॉफिन था उसके फ्लोर से, उसकी ज़मीन से चिपक गई थी बहुत बुरी तरीके से।
No amount of legitimate force could move them, Carter wrote later. What was to be done? तो लेजिटिमेट का मतलब होता है रीजनेबल। एक रीजनेबल अमाउंट ऑफ फोर्स भी अगर लगा के उस बॉडी को खींचा जाए तो भी वो नहीं निकलेगा। कार्टर रोट लेटर यानी जो पूरी रिपोर्ट थी जो उन्होंने बाद में तैयार करी थी टुट की बॉडी इन्वेस्टिगेट करने के बाद, उसमें उन्होंने लिखा what was to be done, हम क्या करें, हमें कुछ समझ ही नहीं आ रहा था क्योंकि बॉडी बहुत बुरी तरीके से चिपक गई थी। कितना भी एक अमाउंट ऑफ फोर्स लगा लो तो भी वो बॉडी वहाँ से बाहर नहीं निकल रही थी अपने कॉफिन से। ये पिक्चर जो आप देख रहे हैं इसी को ममिफिकेशन कहते हैं। ये बैंडेजेस लगे हुए हैं और पूरी बॉडी को इस तरीके से रैप कर दिया था और ये पूरी हार्ड हो गई थी, पूरी कड़क हो गई थी और अपने गोल्ड कॉफिन से बाहर नहीं निकल रही थी। The sun can beat down like a hammer this far south in Egypt and Carter tried to use it to loosen the resins. अब जो रेजिन था, जो वो चिपचिपा सब्सटेंस था, वो पूरा कड़क हो गया था, यानी पूरा हार्ड हो गया था। तो साउथ इन इजिप्ट, इजिप्ट का जो सदर्न एरिया, जो साउथ का एरिया है, वहाँ पे बहुत गर्मी पड़ती है, बहुत धूप पड़ती है। तो इसने सोचा, मिस्टर कार्टर ने सोचा कि इस बॉडी को धूप में बाहर रख देते हैं ताकि जो सन है वो रेजिन को थोड़ा पिघला देगा और थोड़ा सा हार्ड, हार्डनेस जो है वो कम हो जाएगी, तो शायद बॉडी को हम ओपन कर पाएँगे और इन्वेस्टिगेट कर पाएँगे। For several hours he set the mummy outside in blazing, यानी very hot sunshine that heated it in 149 degrees Fahrenheit. तो उसने क्या किया, सेवरल आवर्स, बहुत सारे आवर्स तक, घंटों तक उसने बॉडी को बाहर सन में रख दिया, ब्लेजिंग हीट यानी बहुत गर्म, बहुत धूप में बाहर रख दिया। और कितनी डिग्रीज में रखा, 149 डिग्रीज फ़ारेनहाइट पे रख दिया, ताकि जो वो, अ, रेजन्स हैं वो सब लूज हो जाएं, वो चिपचिपा सब्सटेंस जो है वो पिघल जाए और थोड़ी बॉडी लूज हो जाए, ताकि ओपन कर पाए बैंडेजेस और इन्वेस्टिगेट कर पाए। नथिंग बज्ड, इसका मतलब है, बज्ड का मतलब moved to shifter a slight movement, यानी कि इतनी खतरनाक धूप में 149 डिग्री फ़ारेनहाइट में रखने के बाद भी नथिंग बज्ड, उसमें कुछ मूवमेंट नहीं आया, वो ज़रा सा भी नहीं पिघला और वो एग्जैक्टली वैसी की वैसी हार्ड ही बनी रही। अगर आप इसमें पिक्चर में देखोगे तो आपको समझ में आएगा। He reported with scientific detachment that the consolidated material had to be chiseled away. That means to cut something with a chisel from beneath the limbs and trunk before it was possible to raise the king's remains. Now, if you see in this picture, यहाँ पे ये चिजल की इमेज है। चिजल एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे यूँ कुरेदा जाता है लकड़ी को, वुडन पीसेस को यूँ कुरेद के निकाला जाता है। तो एग्जैक्टली बाद में जब उनसे क्वेश्चन किया गया, किससे, हावर्ड कार्टर से, जो, अ, इजिप्शियन, इजिप्शियन, अ, जो सुप्रीम काउंसिल के लोग हैं कि आपने जब बॉडी को इन्वेस्टिगेट किया तो आपने उसको कट क्यों किया, आपने उसको कट क्यों किया? तो उन्होंने ये बोला कि मुझे कट करना पड़ा, मेरे पास कोई चॉइस नहीं थी क्योंकि इतनी हार्ड हो गई थी बॉडी जो निकल ही नहीं रही थी, तो मुझे उसको चिजल करके उसके लिम्स अलग करने पड़े, यानी कि हाथ पैर अलग करके मुझे निकालना पड़ा और तभी जाके वो निकल पाई, अदरवाइज कोई ऑप्शन मेरे पास था ही नहीं। In his defence Carter really had little choice. अपने बचाव में, अपने डिफेंस के लिए, अपने आप को सही साबित करने के बाद कार्टर के पास ज़्यादा कुछ था ही नहीं, क्योंकि ये तो उसने गलत किया ही था कि बॉडी को ऑब्वियसली उसने चिजल की मदद से पूरा कट कर दिया था, लेकिन अपने बचाव के लिए उसके पास कुछ तो बोलना था, लेकिन वो बोलने के लिए भी उसके पास ज़्यादा नहीं था। उसने बोला if he hadn't cut the mummy free, उसने बोला if he hadn't cut the mummy free thieves most certainly would have circumvented the guards and ripped it apart to move the gold. तो उन्होंने क्या बोला, उन्होंने ये बोला कि अगर मैं ऐसा नहीं करता तो चोर ऐसा करते, अगर किसी चोरों को उनकी मम्मी मिल जाती और वो सामान पूरा गोल्ड के कॉफिन्स मिल जाते तो मैं नहीं करता तो वो ऐसा करते, वो काटते पूरी उनकी बॉडी को और उनके बॉडी पे जो भी गोल्ड उनको पहनाया हुआ था वो सब निकालते, उनके गोल्ड के कॉफिन को चुरा लेते और बॉडी को वहीं छोड़ देते, उसकी कोई केयर नहीं करते और रिस्पेक्ट भी नहीं होती एक किंग की बॉडी की। तो इसलिए उन्होंने अपने डिफेंस में, अपने बचाव में ये बोला अथॉरिटीज़ को। सरकमवेंटेड का मतलब क्या होता है? Find a way around. Thieves would have found a way to tackle the guards and remove the gold from the tomb. Guards को चकमा देके वो क्या कर देते, वो पूरा गोल्ड चुरा के चले जाते। तो अगर उन, मैं नहीं करता तो वो ऐसा करते, इसलिए मैंने ऐसा किया। In Tut's time the royals were fabulously wealthy and they thought और hoped they could take their riches with them. यहाँ पे वही बात हो रही है जो मैंने आपको बताई थी पहले कि जो, अ, इजिप्शियंस है वो आफ्टर लाइफ में बिलीव करते हैं और वो ये सोचते हैं कि हम अपने बाद अपनी हमारी सोल, हमारी डेथ के बाद हमारी सोल किसी दूसरी लाइफ में आगे चली जाएगी, तो हम अपने साथ अपने रिचेज यानी अपनी गोल्ड की चीज़ें, अपनी महँगी महँगी प्रेशियस चीज़ें ले जाएँगे ताकि वो हमको हमारी आफ्टर लाइफ में हमारे को काम आएगी, हमें काम आएगी। तो टुट के टाइम पे जितने भी रॉयल लोग थे वो फैबुलसली वेल्दी थे, यानी बहुत रिच हुआ करते थे, और वो ऐसा सोचते थे और होप्ड यानी ऐसी उम्मीद करते थे कि वो अपने साथ अपने सारे रिचेस, अपने गोल्ड और अपनी सारी प्रेशियस चीज़ें ले जाएँगे। For his journey to, to the great beyond, King Tut was lavished with glittering goods, precious collars, inlaid Necklaces and bracelets, rings, amulets. तो यहाँ पे सबसे पहले हम मीनिंग देखेंगे इनलेट का। इनलेट का मीनिंग क्या होता है? A decorative pattern on a surface. उसके बाद एम्यूलेट्स का मतलब क्या होता है? An ornament or small piece of jewellery thought to give protection against evil, danger और डिजीज। तो यहाँ बोला जा रहा है कि जब किंग की डेथ हुई तो उनके जितने भी पहचान वाले थे, जो भी जानने वाले उनके फैमिली मेंबर्स थे, उन्होंने उनकी जर्नी यानी डेथ के बाद जो उनकी सोल की जर्नी हो रही है इस बॉडी से, अब वो कहीं किसी दूसरी बॉडी में जाएगा, उस जर्नी को बहुत अच्छा और ग्रेट रखने के लिए उनकी भी बॉडी के साथ लैविश चीज़ें यानी महंगी महंगी सब चीज़ें उनकी रख दी। और क्या क्या रखा उन्होंने? प्रेशियस कॉलर्स रखे, इनलेट रखे, यानी कि पूरी डेक उनका जो कॉफिन था गोल्ड से पूरा डेकोरेट किया, और एम्यूलेट्स रखे। एम्यूलेट्स जैसे कि नज़र का कवच आप देख सकते हैं, लोग पहनते हैं तो गोल्ड के उसमें नज़र का कवच लगाते हैं और बीच में एक बहुत ही प्रेशियस सा महंगा सा स्टोन पत्थर जड़वा देते हैं। तो ऐसे एम्यूलेट्स रखे, रिंग्स रखी, एक्सपेंसिव महंगी महंगी ऐसी रिंग्स उनके साथ रखी गई थी ताकि ये सब चीज़ें जो है उनकी आफ्टर लाइफ में उनको काम आए। A ceremonial apron, sandals, sheaths for his fingers and toes, and the now iconic, iconic inner coffin and mask all of pure gold. ये और भी चीज़ें वो बता रहे हैं कि हमने इन चीज़ों के अलावा एम्यूलेट्स, रिंग्स, नेकलेसेस, इन सब के अलावा और क्या-क्या चीज़ें रखी। तो एप्रन क्या होता है? जैसे पुराने वॉरियर्स वगैरह होते हैं वो इस तर-, इस तरीके का ये एप्रन पहनते हैं, यानी कि जो कवच होता है इसको हम एप्रन कहते हैं। तो ये सेरेमोनियल एप्रन्स भी रखे गए थे। A protective garment who worn over the front of one's clothes and tied to the back. तो सामने से पहन के पीछे बांध जो दिया जाता है एप्रन, इसको बोलते हैं। और ये वॉरियर्स पुराने ज़माने में ऐसे अपने प्रोटेक्शन के लिए पहना करते थे। तो ये भी उनके साथ रखा गया था क्योंकि वो किंग थे। ऑल्सो ये भी गोल्ड का बना था पूरा apron. For his fingers and और सैंडल्स रखे गए थे। सैंडल्स यानी पैरों की चप्पलें रखी गई थी, वो भी प्योर गोल्ड की रखी गई थी। शेट्स रखे गए थे, एक लूज फिटिंग सा कवर होता है, वो भी गोल्ड का रखा गया था। For his fingers and toes, कुछ उसके फिंगर्स और टोर्स को कवर करने के लिए कुछ कवर्स रखे गए थे, वो भी सारे गोल्ड के रखे गए थे। इनर कॉफिन एंड मास्क, एक मास्क जो कि वॉरियर्स पहनते हैं इस तरीके के, अपने फेस पे इस तरीके से, ये सब चीज़ें भी रखी गई थी। And all things were of pure gold, सब प्योर गोल्ड की सब चीज़ें रखी गई थी। किसके साथ? किंग टुट की बॉडी के साथ। To separate Tut from his adornments, adornments यानी उनके ऑर्नामेंट्स, यानी जो भी ज्वेलरीज उन्होंने पहनी थी गोल्ड की, जैसे एप्रन हो गया, रिंग्स हो गए, ऑर्नामेंट्स हो गए, सारे एम्यूलेट्स हो गए जो भी उन्होंने पहनी थी, चप्पल, सैंडल्स, ये सब जो गोल्ड की चीज़ें पहनी हुई थी। किंग टुट की बॉडी को सेपरेट करना पड़ा इन सब चीज़ों से, क्योंकि ये सब चीज़ें क्या हुई थी, चिपक गई थी उनकी बॉडी से, तो उनको सेपरेट करना पड़ा। Carter's men remove the mummy's head and several nearly every major joint. तो कार्टर की जो टीम थी, कार्टर के जो लोग थे जो उसके साथ वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करने गए थे, उन्होंने किंग टुट की बॉडी के जो हेड है उसको रिमूव कर दिया, यानी कि निकाल दिया, ताकि सारे ऑर्नामेंट्स उसकी बॉडी से सेपरेट हो जाएं। क्यों किए? ऑब्वियसली जब सिटी स्कैन मशीन में डालेंगे तो ये इतना सारा ज्वेलरी पहन के, चप्पल पहन के, ये एप्रन्स पहन के तो जा नहीं सकती बॉडी अंदर, सही इमेजेस नहीं आएंगे और एक्सरे नहीं हो पाता। तो ये सारे ऑर्नामेंट्स को सेपरेट करना पड़ा, यानी उनकी बॉडी से निकालना पड़ा, ताकि एक क्लियर बॉडी जो है, एक open body CT scanner machine के थ्रू जाए अंदर। तो उन्होंने क्या किया था, उनका हेड रिमूव कर दिया था और सारे मेजर जॉइंट्स होते हैं, जैसे कि ये हमारा हैंड है तो और ये बीच का एरिया जो है जॉइंट है, यानी ये आर्म है, ये हैंड है और बीच का ये पोर्शन है जॉइंट है, तो इस जॉइंट को भी तोड़ के ओपन किया। पैरों में भी नीज का जो जॉइंट है वहां से ओपन किया, तो जितने भी इंपॉर्टेंट और मेजर जॉइंट्स उनकी बॉडी में वो भी निकाले गए कार्टर और उनकी टीम ने। Once they had finished, they reassembled the remains on the layer of sand in a wooden box with padding that concealed the damage the bed where Tut now rests. Concealed का मतलब hid, यानी कोई चीज छुपा के रखी। यहाँ वो बोल रहे हैं जैसे ही उन्होंने पूरे ऑर्नामेंट्स यानी पूरी ज्वेलरी, पूरे जेवरात निकाले टुट की बॉडी से और उनकी बॉडी को अलग किया था, लिम्स को, जैसे जॉइंट्स हटा दिए थे, हेड हटा दिया था, पैर हाथ सब हटा दिए, तोड़ने पड़े, चिजल करके उनको निकालने पड़े, ये सब अलग किया जब ज्वेलरी उन्होंने उसकी बॉडी से, फिर उन्होंने उसको ज़मीन पे सैंड पे लेटाया और सारे पार्ट्स को रीअसेंबल किया, यानी जोड़ा, जहाँ सर था फिर वहाँ हाथ लगाए, पैर लगाए, यहाँ पे उसकी, अ, स्टमक लगाया, ऐसे करके उसका पूरा, अ, उसकी बॉडी को रीअसेंबल किया गया। और padding that concealed the damage the bed with where Tut covers now, तो जितने भी टूटे एरिया थे वहाँ पे पैड कर दिया, यानी कि थप थप करके उसको पूरा चिपकाया और उसको वापस एक नॉर्मल बॉडी बनाया, क्योंकि अब इसको सिटी स्कैन मशीन में भी ले जाना था। और एक बॉक्स में रख दिया था जहाँ पे टुट रेस्ट्स नाउ, आज की डेट में भी टुट उसी वुडन बॉक्स में वहीं सैंड पे रेस्ट करते हैं। और कैसे करते हैं, इस बीच में हमारा अभी सिटी स्कैन की भी बात होगी, वो करने के बाद यहाँ पे वो रेस्ट करते हैं इस वुडन बॉक्स में। Archaeology has changed substantially in the intervening decades, focusing less on treasure and more on the fascinating details of life and intriguing mysteries of death. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है।
आर्कियोलॉजी यानी कि वो पूरे लोग, वो पूरी टीम जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं, जो हिस्ट्री के बारे में पढ़ते हैं और समझते हैं, वो बोल रहे हैं कि ये आज की दुनिया में काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न वर्ल्ड में चेंज हो गया है। क्यों चेंज हो गया है? क्योंकि जो इंटरवीनिंग डेकेड्स हैं, इंटरवीनिंग यानी occur in the time between events, जब दो चीज़ों के बीच का जो टाइम होता है उसको हम इंटरवीनिंग टाइम बोलते हैं। तो यहाँ कौन से टाइम की बात हो रही है? एक टाइम था जब टुट की बॉडी को डिस्कवर किया था 1922 की, ये टाइम, ये तब की बात हो रही है, और यहाँ की बात हो रही है टुडे, आज की बात हो रही है। तो ये जो बीच का टाइम है, जो बीच के इतने डेकेड्स, इतने सालों साल निकल गए, उसे इंटरवीनिंग टाइम बोल रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि पहले के जो लोग थे, जब टुट को जब 1922 में सर्च किया गया था, तब के लोग हमेशा किसके बारे में फैसिनेट होते थे, किसको देख के हमेशा खुश होते थे और जानना चाहते थे, जो गोल्ड था, जो ज्वेलरी थी, जो बॉडी के साथ जितने ऑर्नामेंट्स लगे थे, उसको देख के हैरान होते थे और फैसिनेट होते थे कि अरे इतना अच्छा, अरे इसके साथ तो चप्पल्स भी हैं और वो भी गोल्ड की हैं, अरे एप्रन है वो भी गोल्ड का है। तो उनको चीज़ों को देख के फैसिनेट होते थे, यानी कि बहुत जानने के लिए उनके बारे में क्यूरियस होते थे। लेकिन अब टाइम बहुत चेंज हो गया है, इतने डेकेड्स, इतने साल बीत गए और ये आज का समय है। आज के जो लोग हैं, जो ट्रेजर है, जो खजाना मिलता है बॉडी के साथ, उसको देख के फैसिनेट नहीं होते, बल्कि जो मिस्ट्रीज है, जो रहस्य जुड़े हैं उस पर्सन की, उस किंग की डेथ के साथ और उसकी लाइफ इवेंट्स के बारे में जो रहस्य है, वो जानने में इंटरेस्टेड है, वो वो क्यूरियस है, यानी उन वो वो सब चीज़ें जानना चाहते हैं, ना कि उसके साथ जो ट्रेजर, गोल्ड, डायमंड जुड़ा है उसको उनसे कोई मतलब नहीं है आज की डेट में। तो इसी टाइम चेंजिंग टाइम के बारे में यहाँ पे एक्सप्लेन किया जा रहा है इस इन लाइंस में। It also uses more sophisticated tools including medical technology. तो आज की डेट में बहुत सोफिस्टिकेटेड टूल्स यानी बहुत ही एडवांस्ड टूल्स और बहुत ही इम्प्रूव्ड टूल्स यूज़ करे जाते हैं अपनी टेक्नोलॉजी को यूज़ करने के लिए। आज की बात हो रही है यहाँ पे। इन 1968, अब मैंने क्या बताया था, ये जो पूरी सीरीज है ये पूरी रिवर्स में चलेगी। अभी सिटी स्कैन की बात हो गई, अब 1968 की बात करते हैं। यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे एक एनाटॉमी प्रोफेसर को मिसिंग ब्रेस्ट बोन्स और रिब्स मिली थी। अब वहाँ की बात हम करते हैं यहाँ पे। In 1968, more than 40 years after Carter's discovery, an anatomy professor x-rayed the mummy and revealed a startling fact. Beneath the resin, the cakes his chest, the breastbone and front ribs are missing. तो यहाँ पे ये बात बोल रहे हैं कि 1922 में जो कार्टर थे उन्होंने डिस्कवर किया किंग की बॉडी को, यानी ढूंढ के निकाला, और एग्जैक्टली 40 इयर्स बाद, कितने साल बाद, 40 इयर्स बाद यहाँ लिखा हुआ है, 1968 में एक एनाटॉमी, एक ह्यूमन बॉडी को स्टडी करने वाले जो प्रोफेसर हैं, उन्होंने ये ढूंढ निकाला कि उनकी जो चेस्ट बोन्स हैं और ब्रेस्ट बोन्स और रिब्स बोन, रिब बोन्स हैं, वो सब केक हो गई हैं, यानी उनके गोल्ड के कॉफिन में चिपक गई हैं और मिसिंग है, उनकी बॉडी में है ही नहीं। Today, diagnostic imaging can be done with computed tomography, also called as CT scan or CT, by which hundreds of X-rays in cross-section are put together like slices of bread to create a three-dimensional virtual body. तो वो ये बोल रहे हैं कि आज का जो ज़माना है, टुडेज वर्ल्ड जो है वो बहुत एडवांस हो गया है। आज की डेट में डायग्नोस्टिक इमेजिंग हो रही है। डायग्नोस्टिक इमेजिंग यानी पूरी बॉडी की हर पार्ट की इमेजेस निकाली जा सकती है और एक, एक इमेज नहीं, थाउजेंड इमेजेस निकली जा सकती है सिर्फ एक फिंगर की। और किसकी मदद से? कंप्यूटर टोमोग्राफी। सिटी स्कैन का फुल फॉर्म क्या होता है? Computer tomography. इसकी मदद से अगर मैं चाहूँ कि मेरी एक फिंगर को सिटी स्कैन में डाला जाए तो इस फिंगर की थाउजेंड इमेजेस, यानी इतने पार्ट की इमेज, फिर इतने पार्ट की, फिर इतने पार्ट की, ऐसे ऐसे करके थाउजेंड इमेजेस निकल सकती हैं एक इमेज, एक एक्सरे से। और वो भी थ्री डी होती है, यानी थ्री डायमेंशनल। हर इमेज को आप थ्री, थ्री डिग्री से, थ्री डी डिग्री से, यानी थ्री सिक्सटी डिग्री से देख सकते हो कि इधर से कैसे दिख रही है, यहाँ का व्यू कैसा है, इधर का व्यू कैसा है, इसका बैक व्यू कैसा है। तो ये सब किसकी मदद से हो रहा है? सिटी स्कैन की मशीन से आज की डेट में पॉसिबल है। इसमें हंड्रेड्स ऑफ एक्सरेज निकाले जाते हैं। और किस, जैसे अगर आप इसमें ये, ये एक सिटी स्कैनर मशीन है, जैसे कि मैंने बताया था एक मशीन है, बॉडी ग्लाइड करती हुई अंदर जाती है, यानी कि पूरी मूव करती हुई अंदर जाती है। एंड हेड फर्स्ट, यहाँ पे इस पर्सन का हेड अंदर पहले गया और धीरे धीरे मूव होते होते पूरी बॉडी अंदर जाएगी एंड लास्ट में इसके फीट अंदर जाएंगे। अब जब जाएगी तो ये पूरी बॉडी के बहुत सारे इमेजेस निकालेगी और एक्सरेज निकालेगी और उस, उस हर इमेज को आप थ्री डी, थ्री डी डिग्री से देख सकते हो, यानी कि थ्री डायमेंशनल इमेजेस होती हैं, हर व्यू से आप उसको देख सकते हो। एग्जैक्टली उसी को यहाँ पे एक ब्रेड के लोफ से कंपेयर किया, एक बड़ा सा ब्रेड लोफ है जिसको रख दिया है और उसके कितने सारे पीसेस हो रहे हैं, आप देखिए इतने सारे पीसेस हो रहे हैं। तो एग्जैक्टली ऐसे पूरी बॉडी के भी हर एक पार्ट को, इतने इतने छोटे छोटे पार्ट को भी उसकी पिक्चर निकाली जाती है सिटी स्कैन की हेल्प से और उसको पूरा स्टडी कर सकते हैं आसानी से। तो जैसे इत-, इस ब्रेड लोफ के पीसेस हुए हैं, यानी इस, इसमें जाएंगे तो एक ऑब्वियसली एक बॉडी के पीसेस नहीं होंगे, बट या इतने इतने जो डिस्टेंस पे इमेजेस निकल सकती है एक पूरी बॉडी की। What more would a CT scan reveal of Tut than the X-ray? तो यहाँ वो बोल रहे हैं कि एक टुट की जो बॉडी थी, इस मतलब एक एक्सरे जो उससे निकले थे, उससे इससे ज़्यादा और क्या बता सकती है एक हमारी सिटी स्कैनर मशीन। एक ब्रेड के पीस में से जब उन्होंने इतने सारे पीसेस निकाल दिए, यानी इतने सारे इमेजेस निकल गई और एक बॉडी से हर इमेज को निकाला और इतनी सारी इमेजेस की थ्री, थ्री डी व्यू था हमारे पास, तो इससे ज़्यादा टुट के बारे में हम क्या रिवील कर सकता है CT scanner machine.
And it could answer two of the biggest questions still lingering about him. और ये जो सिटी स्कैनर मशीन थी उसके बारे में दो सबसे बड़े रहस्य वाले क्वेश्चंस आंसर कर सकता था जो अब भी लिंगर कर रहे हैं, यानी अभी भी घूम रहे हैं लंबे समय से मिस्ट्री बनकर। पहला था हाउ डिड ही डाई, वो मरा कैसे, उसकी डेथ हुई कैसे, and how old was he at the time of his death, तो वो कैसे मरा जब उसकी डेथ हुई थी और उसकी एज क्या थी जब उसकी डेथ हुई थी। तो ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं अभी भी लिंगर कर रहे थे उनके सामने। तो सिटी स्कैनर मशीन कई हद तक ये आंसर्स, क्वेश्चंस के आंसर्स देगी। King Tut's demise was a big event even by the royal standards. He was the last of his family's line and his funeral was the death rattle of a dynasty. But the particulars of his passing away and its aftermath are unclear. वो कह रहे हैं कि ये जो डिमाइस हुई, ये जो डेथ हुई किंग टुट की, ये बहुत बड़ा इवेंट था सारी रॉयल फैमिलीज के लिए कि जो किंग टुट है उसकी डेथ हो गई है। ये उनके लिए बहुत बड़ी और बहुत शॉकिंग बात थी। क्यों शॉकिंग बात थी? क्योंकि जो किंग टुट थे वो लास्ट पर्सन थे अपनी डायनेस्टी के, यानी अपने पूरे राजपाट के, अपने खानदान के आखिरी वंश थे। उसके बाद उनका कोई बेटा, कोई भाई नहीं था जो कि उनकी, उनकी राजगद्दी को संभाल पाए, उनका थ्रोन को ले पाए। तो ये बहुत शॉकिंग था सबके लिए कि किंग टुट की डेथ यानी उनकी डायनेस्टी की, उनके खानदान की डेथ। अब उनके बाद उनका कोई वंश नहीं है आगे की किंगशिप को संभालने के लिए। डेथ रैटल मतलब here the indication of the end of dynasty, यानी उनका डायनेस्टी जो था, उनका जो पूरा वंश था वो अब खत्म हो गया किंग टुट की डेथ के साथ। But the particulars of his passing away and his aftermath, यानी कि आफ्टर इफेक्ट्स आर अनक्लियर। उनकी डेथ हुई कैसे, ये तो ये, ये तो लोग शॉक हुए थे कि डेथ हो गई, लेकिन डेथ हुई कैसे ये और भी ज़्यादा शॉकिंग था। आज तक उनकी डेथ के जो राज हैं, रहस्य है, वो अनक्लियर है। लोगों को आज तक टिल डेट 2021 तक भी नहीं पता चल पाया कि किंग टुट की डेथ कैसे हुई थी। ये सब चीज़ें अब भी अनक्लियर है। अब हम यहाँ पे, यहाँ से इस स्लाइड से हम पढ़ेंगे कि किंग टुट के जो पहले जो उनके दादा परदादा फादर थे उनके, उनके बारे में पढ़ेंगे कि उनके वो आए थे तो उन्होंने क्या-क्या चीज़ें चेंज की थी। अब किंग टुट से पहले थे एमेनहोटेप 3। कौन थे? एमेनहोटेप 3, टुट्स फादर और ग्रैंडफादर। अब हिस्टोरियंस ने और आर्कियोलॉजिस्ट ने एमनहोटेप थ्री के बारे में तो पता लगा दिया, लेकिन एमनहोटेप कौन थे? किंग टुट के फादर थे कि उनके ग्रैंडफादर, उनके पिता थे कि उनके दादा थे, ये नहीं पता। बस ये पता है कि एमनहोटेप थ्री थे, या तो वो किंग टुट के फादर थे या तो वो किंग टुट के ग्रैंडफादर थे। अब उनके बारे में यहाँ बताया जा रहा है। He was a powerful pharaoh who ruled for almost four decades at the height of 18th dynasty golden age. तो ये जो एमनहोटेप फोर थे, ये बहुत पावरफुल फारो थे, यानी बहुत पावरफुल किंग थे। इन्होंने फोर डेकेड्स तक राज किया, यानी कि चालीस साल, फोर डेकेड्स यानी फोर्टी इयर्स तक इजिप्ट पर राज किया और एटीन्थ सेंचुरी में इन्होंने राज किया था और बहुत पावरफुल किंग थे। हिज सन एमनहोटेप फोर, अब इनका बेटा कौन है? एमनहोटेप फोर। ये एमनहोटेप थ्री है, अब इनका जो बेटा है वो है एमनहोटेप फोर। सक्सीडेड हिम, यानी एमनहोटेप थ्री की जब डेथ हुई तो सक्सीड किसने किसने किया उनको, यानी उनके बाद गद्दी किसने संभाली? एमनहोटेप फोर ने। And initiated one of the strangest periods in the history of the ancient Egypt. अब एमनहोटेप जब फोर आए तो जब तक उनका राज का समय था वो बहुत सबसे स्ट्रेंजेस्ट और बहुत वियर्ड टाइम चला पूरी इजिप्शियन हिस्ट्री में। क्यों? क्योंकि ये बहुत अजीब थे, इन्होंने बहुत सारी चीज़ें चेंज कर दी थी जो चालीस सालों ने चालीस सालों में इन्होंने कभी चेंज नहीं करी। तो ये बहुत स्ट्रेंज टाइप के, बहुत ही अजीब तरीके के राजा थे। अब क्या इन्होंने किया वो हम आगे पढ़ते हैं। द न्यू फारो, कौन न्यू फारो? ये एमनहोटेप फोर। अब ये न्यू फारो आ गए ना, ये वाले डेथ हो गई, अब ये आ गए, तो ये न्यू फारो की बात कर रहे हैं। The new pharaoh promoted the worship of Aten. अब मैंने आपको बहुत स्टार्टिंग में बताया था कि इजिप्शियंस जो थे वो आमुन की वर्शिप करते थे। आमुन कौन? The god of sun and air, sun and air. और उनके एक और गॉड थे आटिन, जो किसकी पूजा करते थे? The disc of the sun की। ठीक है, तो एक उनके गॉड थे आमुन, एक उनके गॉड थे आटिन। अभी जो न्यू फारो आए, इन्होंने क्या प्रमोट किया, क्या फैलानी बात स्टार्ट करी लोगों में, क्या प्रमोशन किया? वर्शिप ऑफ एटन की, कि हम तो एटन की वर्शिप करेंगे। ये लोग किसकी, इनकी जो, इनका जो खानदान था किसकी वर्शिप करता था? आमुन की वर्शिप करता था शुरू से। जो एमनहोटेप थ्री आए थे उन्होंने भी आमुन की ही वर्शिप करी, यानी कि सन एंड एयर दोनों की वर्शिप करी। लेकिन जब एमनहोटेप फोर आए तो उन्होंने क्या बोला, हम सिर्फ वर्शिप करेंगे एटन की, यानी डिस्क ऑफ द सन की करेंगे, इसकी वर्शिप, इसकी पूजा नहीं करेंगे।
The disc of sun change its name to Akhenaten. तो इन्होंने अपना आखिन, आखिन आमुन नाम से चेंज करके नाम क्या चेंज कर दिया, आखिन आटिन, यानी आखिरी में एटिन लगा दिया। क्यों? क्योंकि ये एटिन की पूजा करते थे तो इन्होंने अपने नाम के आखिरी में एटिन लगा दिया। और द सर्वेंट ऑफ एटिन, इसका मतलब ये हुआ, इसके, इसके नए नाम का मीनिंग ये हुआ कि वो आटिन के सर्वेंट है, यानी कि उनके भक्त रहेंगे हमेशा, किनके, डिस्क ऑफ सन के। And moved the religious capital from the old city of Thebes to the new city of Akhenaten, known now as Amar, Amarna. तो इन्होंने क्या किया, पूरे इजिप्ट का एक रिलीजियस कैपिटल था, वो क्या था, थीब्स। ये इनकी रिलीजियस कैपिटल थी, ये मैप से समझेंगे, इनकी रिलीजियस कैपिटल थी थीब्स। लेकिन इन्होंने क्या बोला कि आमुन की पूजा हम नहीं करेंगे, हम आटिन की पूजा करेंगे। और इन्होंने क्या किया, अपना रिलीजियस कैपिटल यहाँ से चेंज करके यहाँ कर दिया। अब हमारा रिलीजियस कैपिटल ये है और जिसका नाम है अमरना। ओके, तो ये सब अजीब और स्ट्रेंज चीज़ें हमारे इस नए किंग ने करी थी। He further shocked the country by attacking Amun, a major god, smashing his images and closing his temples. तो इन्होंने एक बहुत मेजर ऐसी चीज़ कर दी कि जिससे पूरी कंट्री के लोग शॉक हो गए, हैरान हो गए। इन्होंने क्या किया, इन्होंने आमुन नाम के जो भगवान थे, जो कि god of sun and air थे, उनके टेम्पल्स को बर्बाद कर दिया और क्लोज कर दिया। ऑल्सो उनकी इमेजेस जितनी भी थी, यानी हर जगह जो उनकी मूर्ति है, इमेजेस थी, उनको स्मैश कर दिया, यानी बुरी तरीके से डैमेज कर दिया। तो उन्होंने एक गॉड पे डैमेज किया जिससे पूरी कंट्री शॉक हो गई। It must have been a horrific time, said Ray Johnson, director of University of Chicago's Research Center in Luxor, the site of ancient Thebes. तो अब यहाँ पे कौन आ, किसकी बात हो रही है? रे जॉनसन पर्सन की बात हो रही है। ये कौन है? ये यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के कौन है? एक डायरेक्टर है। कौन? मिस्टर रे जॉनसन। अब वो ये बात बोल रहे हैं कि it must have been a horrific time. Horrific यानी जब ये अमेनहोटेप फोर आए और इतनी स्ट्रेंज हरकतें करी, भगवान के टेम्पल्स पे इन्होंने अटैक कराया, उनकी इमेजेस और आइडल्स को तोड़वा दिया, सब कुछ किया, तो ये उस टाइम कंट्री के लिए बहुत हॉरिफिक टाइम रहा होगा, यानी कि बहुत डरावना समय रहा होगा। और ये जो मिस्टर रे जॉनसन है, ये कौन है? डायरेक्टर है यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के रिसर्च सेंटर के, कहाँ पे? लग्जर में। और लग्जर कहाँ है मैप में? यहाँ आता है। ये इजिप्ट कंट्री है और यहाँ पे ये लग्जर है, तो यहीं पे इनका एक रिसर्च सेंटर है। The family that had ruled for centuries was coming to an end, and then Akhenaten went a little wacky. अब अखेनाटेन फोर यानी एमेनहोटेप फोर, जिन्होंने अपना नाम चेंज करके अखेनाटेन कर दिया था, ये थोड़े से वैकी हो गए, यानी कि amusing in a slightly old way, थोड़े से अजीब अजीब हरकतें करने लगे और दिमागी तौर से थोड़े से अनस्टेबल होने लगे, पागलों जैसी हरकत करने लगे। इसको अगर प्योर हिंदी में बोलें तो एग्जैक्टली अपना दिमागी संतुलन खोने लगे, क्योंकि अब बूढ़े होने लगे, इनकी एज होने लगी तो इनका दिमाग काम नहीं करने लगा, तो यानी कि ये वैकी होने लगे, अजीब और ऑड हरकतें करने लगे। एंड then इसके बाद इनकी डेथ हो गई, क्योंकि यहाँ लिखा है ही रूल्ड फॉर सेंचुरीज, इसने कई सेंचुरीज तक रूल किया। अब ये एंड पे आ रहा है, यानी कि अब इसकी डेथ हो रही है, क्योंकि अब ये एक बुजुर्ग किंग हो गया है, ठीक है। After Akhenaten's death, a mysterious ruler named Smenkhkare appeared briefly and excite and exited with hardly a trace. अब वहाँ ये बोल रहे हैं कि ये स्मेंककरे नाम का एक अनजान किंग आ गया, यानी इनकी डायनेस्टी का नहीं था, इनके खानदान का नहीं था, इस नाम का जो किंग था ये पता नहीं वहाँ पे कैसे आया आखेनाटेन की डेथ के बाद, और इसने ब्रीफली आया, यानी बहुत कम, ब्रीफली यानी फॉर अ शॉर्ट टाइम, बहुत कम समय के लिए आया और इसने राज किया इजिप्ट पे, और उसके बाद ये गायब हो गया। And he was hardly left with a trace. इसका मतलब इसने बहुत कम समय के लिए राज किया और ये गायब हो गया और कोई ट्रेस नहीं मिला इसका, यानी कि इसका कोई नामो निशान नहीं मिला कि कहाँ गए, कब गए, कैसे गए, और बस ये गायब हो गए कहीं से। And then a very young Tutankhaten took the throne, King Tut as he is widely known today. तो सबसे पहले कौन थे? आमेनहोटेप थ्री आए थे, जो कि उनके फादर या ग्रैंडफादर थे, ये चीज़ ब्लर है, ये अभी पता नहीं चल पाई। फिर आए थे आमेनहोटेप फोर, फिर एक अजीब से वियर्ड से किंग आ गए थे बहुत शॉर्ट टाइम के लिए और गायब हो गए थे, जिनका नाम था स्मेंकखरे। और इन सब के जाने के बाद फाइनली अब कौन आया? यंग टूटनखातन। यंग क्यों बोला? क्योंकि इलेवन ईयर्स के थे और तब ये किंग बने थे। इन्होंने थ्रोन लिया, यानी इन्होंने गद्दी संभाली अपने फैमिली की, and widely known today as King Tut, और आज की डेट में ये किंग टुट के नाम से जाने जाते हैं। The boy king soon changed his names to name to Tutankhamun, that means the living image of Amun, and oversaw a restoration of the old ways. Amenhotep four ने क्या किया था? आमुन की जो प्रैक्टिस थी, उनकी गॉड को वर्शिप करने की प्रैक्टिस थी, वो चेंज कर दिया था और एटन को वर्शिप करने लगे थे, यानी डिस्क ऑफ द सन की वर्शिप करने लगे थे। लेकिन टूटनखामुन ने क्या किया, टूटनखातन ने क्या किया, अब अपना नाम चेंज कर दिया। इनका नाम था टूटनखातेन, यानी इनके नाम के आखिरी में आटन लगा हुआ था अकॉर्डिंग टू आमेनहोटेप फोर के हिसाब से, लेकिन इन्होंने इस चीज को चेंज किया और अपना नाम चेंज कर दिया टूटनखामुन।
दैट मीन्स इनके नेम के लास्ट में लगाए आमुन, और ये इन्होंने वापस पुराने जो इनके बाप और जो इनके दादा थे जो आमुन की पूजा करते थे, यानी कि the god of sun and air, उसी को वापस से इन्होंने अपना नाम चेंज किया और वापस god and sun, god and, uh, god of sun and air की प्रेयर करना, वर्शिप करना इन्होंने स्टार्ट किया। And oversaw restoration of the old ways. Restoration यानी वो पुराने दिन जब इनके ग्रैंडफादर और इनके फोर फादर्स जो थे जिसकी पूजा करते थे, उसी पे अपनी वापस अपनी जो इनके ट्रेडिशंस और कल्चर्स थे जो लाए, जो बीच में अमेनहोटेप फोर ने चेंज कर दिए थे। He reigned for about 9 years and then died unexpectedly. Reigned यानी इन्होंने पूरे 9 इयर्स तक इन्होंने राज किया और अनएक्सपेक्टेडली यानी कि अचानक से इनकी डेथ हो गई, किसी को पता नहीं चला कि इनकी डेथ कैसे हुई। Regardless of his fame and the speculations about his fate, Tut is one mummy among many in Egypt. Regardless of his fame, of his fame का मतलब यह है कि ये तो एक बहुत फेमस थे, क्यों? क्योंकि किंग थे। अपनी फेम के, इनकी फेम, इनका जो फेम है, फेमसनेस है जो इनकी, उसको भी अगर हटा दें और इनके, इनके स्पेकुलेशंस जो इनके बारे में सोच रहे हैं लोग कि अरे ऐसे किंग थे, कैसे डेथ हो गई, इन सबको भी हटा दें तो जो किंग टुट की मम्मी है, it's among many in Egypt. यानी इजिप्ट में ऐसी बहुत सारी ममीज़ हैं, ऐसे बहुत सारे बड़े-बड़े किंग्स और रॉयल फैमिली के लोग हैं जिनका ममीफिकेशन किया करके उनकी बॉडी को प्रिजर्व किया है। तो ऐसी बहुत सारी ममीज़ हैं जिसमें से एक ममी किंग टुट की ममी भी है। How many no one knows. अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि इजिप्ट में बहुत सारी ममीज़ है जिसमें से एक ममी किंग टुट की भी ममी है, लेकिन वो बहुत सारी ममीज़ कितनी ममीज़ हैं नो वन नोज। इतनी सारी ममीज़ हैं वहाँ पे, इतने सारा वहाँ पे लोगों ने ममीफिकेशन करके लोगों की बॉडीज़ को प्रिजर्व किया है कि पता ही नहीं है, ये क्वेश्चन मार्क है कि कितनी ममीज़ हैं। द इजिप्शियन ममी प्रोजेक्ट, इसलिए उन्होंने वहाँ पे एक इजिप्शियन ममी प्रोजेक्ट बनाया विच बिगैन एन इन्वेंट्री। उन्होंने एक इन्वेंट्री बनाना स्टार्ट करी, यानी कि एक पूरी लिस्ट बनाना स्टार्ट करी 2003 में, और recorded almost 600 so far and still counting. तो इस इजिप्शियन ममी प्रोजेक्ट ने क्या किया, एक इन्वेंट्री बनाना स्टार्ट करी, यानी पूरी एक लिस्ट बनाना स्टार्ट करी कि इजिप्ट में कितनी ममीज़ हैं, और 2003 तक इनको 600 ममीज़ मिली। कितनी ममीज़ मिली? 600 एंड स्टिल काउंटिंग। और आज के डेट में 2021 में भी स्टिल ये लोग काउंट कर रहे हैं क्योंकि इनको और मिलती जा रही है। तो कितनी सारी ममीज़ आप सोचिए। द नेक्स्ट फेज, अब नेक्स्ट फेज था scanning the mummies with a portable CT machine donated by the National Geographic Society and Siemens, its manufacturer. तो अब पहली चीज़ क्या करी, अ, ममी, ममी प्रोजेक्ट ने क्या करी, इजिप्शियन ममी प्रोजेक्ट ने कि सबकी इन्वेंट्री लिस्ट बनाना स्टार्ट करी। और सेकंड चीज़ क्या करी, हर ममी को सिटी स्कैन के थ्रू पास कराया और जानने की कोशिश करी कि ये कौन से किंग की या कौन से रॉयल फैमिली के पर्सन की ये ममी है और उनकी डेथ के सारे रहस्य और मिस्ट्रीज जानने की कोशिश करी। हर ममी को सिटी स्कैन में डाला गया। तो सेकंड फेज में क्या किया, स्कैनिंग ऑफ दी ममीज करी गई। किसके थ्रू? वो CT scanning computer tomography machine से इसकी इस तरीके से स्कैनिंग करी गई, like you can see in the picture. अब ये जो सिटी स्कैनिंग मशीन थी जिसमें सारी ममीज यानी सारे डेड बॉडीज को स्कैन किया जा रहा था, ये किसने उनको डोनेट करी कर, अ, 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 ये प्रोसेस करने के लिए, सिटी स्कैन करने के लिए? साइमंस ने। ये वो लोग हैं जिन्होंने, जो मैन्युफैक्चरर हैं सिटी स्कैनिंग मशीन के, यानी जो मन, मन, जिन्होंने मशीन बनाई है, उन्होंने डोनेट कर दी ताकि ये जो उनका काम है बहुत स्मूथली और बहुत आराम से हो जाए बिना किसी प्रॉब्लम के। King Tut is one of the first mummies to be scanned in death as in life, moving regally ahead of his countrymen. Now this is a very important line. Also questions can also come here, come from here. यहाँ बोल रहे हैं कि किंग टुट की जो मम्मी है वो सबसे पहली मम्मी है स्कैन करने के लिए, यानी कि इतनी सारी ममीज में से किंग टुट की जो मम्मी थी वो फर्स्ट मम्मी थी जिसको सिटी स्कैन के थ्रू मूव कराया गया, यानी उसको स्कैन कराया गया। In death as in life, यानी कि जब वो जिंदा थे वो अपनी सारे कंट्री मैन के अहेड थे। जब किंग टुट जिंदा थे, when he was alive, he was ahead of his countrymen, यानी कि वो अपने सारी कंट्री के लोगों से आगे थे, सबसे ऊपर थे, क्योंकि किंग थे, क्योंकि वो एक राजा थे। वो अलाइव थे तब भी सबसे ऊपर थे, और जब उनकी डेथ हो गई, यानी उनके मरने के बाद जब उनकी ममीफिकेशन हुई, जब वो ममी बने, तब भी वो सारी ममीज में से फर्स्ट ममी थे जिनको सिटी स्कैन के थ्रू पास कराया गया। तो वो तब भी राजा थे जब वो जिंदा थे, और वो तब भी टॉप पर थे अपनी डेथ के बाद, यानी सारी ममीज में से किंग टुट की ममी फर्स्ट ममी थी जिसको सिटी स्कैन के थ्रू पास कराया। The night of the scan, workman carried Tut from the tomb in his box. अब जिस दिन स्कैन हुआ 2005 में, जब स्कैन हुई किंग टुट की बॉडी, अब यहाँ से हम वो पढ़ेंगे कि क्या, कैसा पूरा सिनेरियो था, कैसी पूरी सिचुएशन थी जब किंग टुट की मम्मी को उन्होंने स्कैन किया। The night of the scan, जिस दिन स्कैन करना था उसकी उस दिन की रात को जितने भी वर्कमैन थे उन्होंने किंग टुट की जो बॉडी थी उनके टूम से, उनके बॉक्स में से उनको निकाल के बाहर लेकर आए।
A CT machine scanned the mummy head to toe, creating 1700 digital X-ray images in the cross section. तो जब उनको सिटी स्कैनिंग मशीन में डाला गया तो उनके 1700 एक्सरे इमेजेस निकाले। कितने इमेजेस निकाले? 1700 एक्सरे की उनकी इमेजेस निकली पूरी बॉडी की, इस तरीके से ये। और हर व्यू में ऑब्वियसली हर मशीन जो थी वो थ्री डी व्यू दे रही थी, तो ये कोरोनल व्यू था, एक्सियल व्यू था, ये उसका सैजिटल व्यू था। हर व्यू से, हर डायरेक्शन से उसकी बॉडी को जो था उन्होंने स्टडी किया। Tut's head scanned in 0.62 millimeter slices to register its intricate structures takes on eerie, eerie detail in the resulting image. Eerie मतलब वही अजीब सी image, strange image of Tut's head as visible with the help of a CT scan. तो जब सिटी स्कैन में उनको डाला गया तो जो उनका हेड था उसके उनके कितने वो लिए गए, आ, कितने डिस्टेंस पे पिक्चर्स ली गई। जैसे मानो ये पूरा हेड है, 0.62 मिलीमीटर के डिस्टेंस पे उनकी नेक्स्ट पिक्चर ली, फिर 0.62 मिलीमीटर का डिस्टेंस था, फिर नेक्स्ट पिक्चर। तो इतने इतने डिस्टेंस पे उनके पूरे हेड की बहुत सारी इमेजेस ली गई और फाइनली एक अजीब सी ग्रे इमेज सामने आई जिसमें टुट का फेस हल्का फुल्का दिखने लगा। With Tut's entire body similarly recorded, a team of specialists in radiology, forensics and anatomy began to probe the secrets that the winged goddesses of a gilded burial shrine protected for so long. Now, यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि जब टुट की पूरी बॉडी को रिकॉर्ड किया गया, यानी कि उनके सारे एक्सरे इमेजेस को निकाले गए और जो भी सारे उसमें जो रिजल्ट्स आए थे वो सब उन्होंने रिकॉर्ड किए अच्छे से, जो भी सिटी स्कैन का रिजल्ट था वो। फिर कौन आया, एक टीम पूरी आई जो किसमें स्पेशलिस्ट थी, रेडियोलॉजी। रेडियोलॉजी यानी वो टीम जो एक्सरेज में स्पेशलिस्ट होती है। फिर एक फॉरेंसिक की टीम आई, यानी वो टीम जो क्राइम ब्रांच टीम होती है, टीम होती है, यानी कि जो एक बॉडी से रिलेटेड हर आपको डिटेल्स देती है अगर उसके साथ कोई क्राइम हुआ है तो। और एक एनाटॉमी की टीम आई, यानी कि वो टीम वो वो प्रोफेसर्स की टीम आई जो ह्यूमन बॉडी को स्टडी करते हैं। तो ये सारी टीम्स आई थी किसको स्टडी करने, किसके रिजल्ट्स को स्टडी करने, किंग टुट की बॉडी को। बिगैन टू प्रोब, प्रोब यानी इन्वेस्टिगेट करना किसी बारे में। और क्या इन्वेस्टिगेट कर रहे थे लोग? Secrets that the winged goddesses of a gilded burial shrine protected for so long. Now यहाँ पे बात हो रही है ओसिरिस की। किसकी बात हो रही है? ओसिरिस की। जैसे हर कंट्री में अलग-अलग भगवान होते हैं, अलग-अलग उनके कल्चर्स होते हैं, वैसे इजिप्ट में भी एक गॉडेस है ओसिरिस। इनको बोलते हैं गॉडेस ऑफ डेथ, यानी आफ्टर लाइफ। वो गॉडेस जो डेथ की गॉडेस कहलाती है और आफ्टर लाइफ की कहलाती है।
इस पिक्चर में अगर आप देखोगे तो ये जो पिक्चर है ये ओसिरिस की पिक्चर है, यानी इस गॉड की पिक्चर है जो आफ्टर लाइफ की डेथ होती है। और ये पिक्चर जो है, ये जो पेंटिंग है ये किसकी है? किंग टुट की। ये एग्जैक्टली पूरी सेम जो पेंटिंग है ये आप किंग टुट की जहाँ पे टूम्ब है, जहाँ पे उनका मकबरा है, जो उनका छोटा सा वॉल है जहाँ पे उनको बरी किया था, तो साइड में जो म्यूरल्स थे यानी जो टूरिस्ट देख रहे थे शुरू में, वहाँ पे ये सेम पेंटिंग एग्जैक्टली बनी हुई है। तो यहाँ ये बोल रहे हैं कि जो ओसिरिस है वो किंग टुट की बॉडी को प्रोटेक्ट करती रहती है और उसके पास ये रहस्य है, उसको ये मालूम है कि किंग टुट की बॉडी, अ, डेथ जो है वो कैसे हुई थी। किसको पता है? ओसिरिस को पता है। और वो इतने सालों से ये राज जो है अपने साथ संभाल के रखी है, अपने साथ उसने छुपा के रखा है। तो जितनी ये टीम आई थी रेडियोलॉजी की, फॉरेंसिक और एनाटॉमी की, ये सब क्यों आए थे? उसी राज को पता करने, उसी राज को जानने जो ओसिरिस ने छुपा के रखा है। अब ओसिरिस वहाँ है नहीं, वो दिखती नहीं है, वो एक गॉड है, वो एक भगवान है और बिलीव्स हैं वहाँ पे इजिप्शियंस के कि ओसिरिस ने ऐसा छुपा के रखा है। जैसे उनको उनका आफ्टर लाइफ का कॉन्सेप्ट है कि हाँ भाई आफ्टर लाइफ भी कोई होती है, वैसे ओसिरिस भी उनका एक भगवान है जिनको वो, जिनकी वो लोग पूजा करते हैं और ऐसा बिलीव करते हैं कि किंग टुट की बॉडी का जो राज है उनको पता है कि इनकी डेथ कैसे हुई। तो बस ये जो पूरी टीम है रेडियोलॉजी की, फॉरेंसिक्स की एंड एनाटॉमी की, ये सब इसी राज को प्रोब करने यानी इन्वेस्टिगेट करने आए हैं जो ओसिरिस ने इतने सालों से छुपा के रखा है। Like pallbearers, they climbed a ramp and a flight of stairs into the swirling sand outside, then rose on a hydraulic lift uh, into the trailer that held the scanner. अब यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट कुछ मीनिंग्स हैं, पहले उनको समझेंगे। पॉल बेरर्स, पॉल बेरर्स कौन होते हैं? A person who helps to escort a coffin at a funeral. ये होते हैं पॉल बेरर्स जो आपको ये दिख रहे हैं, ये दो बंदे, ये दो बंदे जो आपको दिख रहे हैं ये पॉल बेरर्स हैं, यानी कि जो कांधा देते हैं एक डेड बॉडी को। उसके बाद यहाँ पे एक वर्ड है स्वर्लिंग, यानी स्पिन होना, कोई चीज़ ट्वर्ल होना, कोई चीज़ ट्विस्ट होना, उसको स्वर्लिंग कहते हैं। फिर आता है एक हाइड्रोलिक लिफ्ट। ये जो आप इमेज देख रहे हैं मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे, ये एक हाइड्रोलिक लिफ्ट है, यानी यहाँ पे कोई चीज़ रखी जाती है, ये पूरी पहले नीचे आती है, फिर मशीन ऑन होती है, फिर ये मशीन धीरे धीरे ऊपर की तरफ चली जाती है। तो इट्स अ हाइड्रोलिक लिफ्ट, जिसको जिस किसी चीज़ को नीचे से जब ऊपर तक लाया जाता है तो उसे हम हाइड्रोलिक लिफ्ट में, हाइड्रोलिक लिफ्ट नाम की मशीन को यूज़ करते हैं और नीचे से ऊपर किसी चीज़ को लाया जाता है। उसके बाद यहाँ पे एक और वर्ड है, हाइड्रोलिक लिफ्ट का मीनिंग है a lift that uses a machine to lift और move heavy objects with a pressure. अब यहाँ पे बात बोली जा रही है कि जो पॉल बेरर्स थे, जो कांधा देने वाले थे, उन्होंने क्या किया, वो नीचे गए, क्योंकि मैंने आपको बताया था शुरू में कि जो किंग टुट की बॉडी है वो 26 फीट डाउन है, तो वो एक हाइड्रोलिक लिफ्ट के थ्रू नीचे गए, उसको ऊपर की तरफ लेकर आए और पॉल बेरर्स बाहर तक लेकर आए, ताकि यहाँ पे सिटी स्कैनिंग मशीन रखी हुई है, ऊपर तक उसको स्कैन करके फिर वापस नीचे लेके आए।
The like pall bearers they climbed a ramp and flight of stairs, सीढ़ियाँ चढ़ के into the swirling and sand outside. अब यहाँ पे इन्होंने एक चीज़ और बताई है कि जब ये पूरा प्रोसेस हो रहा था, किंग टुट की बॉडी को पॉल बेरर्स ला रहे थे, ले जा रहे थे, हाइड्रोलिक लिफ्ट की यूज़ हो रहा था वहाँ पे, सब कुछ हो रहा था, तब मौसम बाहर कैसा था, सैंड आउटसाइड जो थी वो ट्वर्ल हो रही थी, पूरी सैंड ऐसे पूरी पूरी घूम रही थी, पूरा एरिया डस्टी हो रहा था, धूल से भरा हुआ हो रहा था। और इन्होंने ये क्यों यूज़ किया है ये आगे पता चलेगा। तो इस तरीके से किंग टुट की बॉडी को बाहर तक लेकर आया गया पॉल बेरर से और हाइड्रोलिक लिफ्ट की मदद से। 20 minutes later, two men emerged, sprinted for an office nearby and returned with a pair of white plastic fans. क्या हुआ? अब यहाँ पे 20 मिनट हो गए, बाहर तो लेके आ गए किंग टुट की बॉडी को, हाइड्रोलिक लिफ्ट पे भी ले गए, सिटी स्कैन का प्रोसीजर भी स्टार्ट हो चुका है। कहाँ पे? वहीं हाइड्रोलिक लिफ्ट जो थी वहाँ पे ऊपर उसकी, अ, मशीन रखी थी सिटी स्कैन की, और वहीं पे उनका क्या चल रहा था, सिटी स्कैन का पूरा प्रोसेस चल रहा था। अब प्रोसेस होते हुए 20 मिनट्स बीत गए और दो मेन, दो आदमी भगते हुए तेज़ी की स्पीड में कहाँ गए, पास में एक ऑफिस था वहाँ तक गए। और क्या लेके वापस लौटे उस ऑफिस से, a pair of white plastic fans, white colour के प्लास्टिक फैंस उस ऑफिस से लेने के लिए भागे। क्यों लेने के लिए भागे? The million dollar scanner had quit because of sand in the cooler fan. क्या हुआ था, जैसे कि मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया था कि जो सैंड थी वो ट्वर्ल हो रही थी, पूरी घूम रही थी, पूरा एरिया डस्टी हो रहा था। तो सिटी स्कैनर मशीन में कूलर लगा रहता है अंदर, जो फैन एक होता है वो चलता हुआ रहता है, कूलर या फैन आप कुछ भी कह सकते हो। तो जो डस्ट थी, जो सैंड थी वो अटक गई थी, वो फंस गई थी, जिसकी वजह से वो जो फैन था वो काम करना बंद हो गया और ये जो प्रोसेस था सिटी स्कैन का ये वहीं पे रुक गया। इसलिए ये टू मैन 20 मिनट बाद भगते हुए पास में एक ऑफिस में गए और एक्स्ट्रा स्पेयर यानी कि एक्स्ट्रा ये वाइट प्लास्टिक फैंस लेके आए ताकि इनको फिक्स करके वापस सिटी स्कैन का प्रोसेस कंटिन्यू किया जाए। ये बोल रहे थे। अब वहां पे एक गार्ड जो खड़ा हुआ था, एक जो गार्ड खड़ा था उसने क्या बोला, curse of the pharaoh, joked a guard nervously. तो एक गार्ड ने जोक मारते हुए और डर डर के एक चीज बोली कि ये कर्स ऑफ फारो है, कर्स यानी श्राप है फारो का, किंग का ये श्राप है, क्योंकि उनकी बॉडी पे लिखा हुआ था जो भी उन्हें डिस्टर्ब करेगा उसको एक बुरी किस्मत, मिसफॉर्चून, अ, प्राप्त होगी, मिलेगी, या तो फिर उनकी डेथ हो जाएगी। तो उसने डरते हुए बोला कि क्योंकि हमने उसको डिस्टर्ब कर दिया है उसकी रेस्टिंग प्लेस से, तो माइट भी हमको ये कर्स दे रहा है, हमको ये श्राप दे रहा है वो, इसीलिए मिलियन डॉलर इतनी महंगी मशीन भी हमारी खराब हो गई।
Eventually the substitute fans worked well and enough to finish the procedure. फिर फाइनली वो जो सब्सटीट्यूट, वो जो स्पेयर एक्स्ट्रा फैंस जो वो लोग वाइट कलर के लेके आए, वो उन्होंने फिक्स किया, वो काम कर गए और पूरा सिटी स्कैनिंग का जो पूरा प्रोसेस था, पूरा प्रोसीजर था, वो फाइनली फिनिश हुआ। After checking that no data had been lost, the technicians turned Tut over to the workmen and carried him back to his tomb. फिर फाइनली उन्होंने सब चेक किया कि पूरा प्रोसीजर हो गया, सब चीज़ें रिकॉर्ड हो गई, कोई चीज़ मिस तो नहीं हुई, सारे इमेजेस को उन्होंने स्टडी कर लिया। फिर फाइनली यही वर्कमैन को, पॉल बेरर्स को उन्होंने दिया कि आप ये बॉडी लो और वापस इनको इनके टूम में, इनके मकबरे में रख दो जैसे पहले थे। Less than 3 hours after he was removed from his coffin, the pharaoh again rested in peace where the funerary priests had laid him so long ago. तो ये जो पूरा प्रोसेस था सिटी स्कैन का वो कितनी देर चला? पूरे 3 आवर्स तक चला। और 3 आवर्स के बाद फाइनली प्रीस्ट ने, जो उनके वहाँ के जो उस वक्त के उनके पुजारी जो थे, जैसे उन्होंने सालों पहले उनको रेस्ट इन पीस किया था, वहाँ पे उन्होंने बरी किया था, एग्जैक्टली उसी जगह पे उसको वापस रेस्ट इन पीस किया, उसके मकबरे में उसका जहाँ पे बरी किया गया था वहीं पे उसको वापस रख दिया जैसे वो पहले थे। Back in the trailer, a technician pulled up astonishing images of Tut on the computer screen. Astonishing यानी कि अमेजिंग, यानी कि ये जो आप पिक्चर देख रहे हो ये बहुत सारी पिक्चर्स ली गई। जब सिटी स्कैन हुआ तो बहुत सारी पिक्चर्स ली गई उनकी। तो उन्होंने क्या किया, टेक्नीशियन ने जो कंप्यूटर पे वर्क कर रहा था उसने सारी इमेजेस को एक साथ रख के कंप्यूटर स्क्रीन पे रख के वहाँ पे जो कुछ लोग खड़े थे उनको दिखाया कि इस तरीके से इमेजेस निकली, जिसमें उसका हेड था, इसकी बॉडी थी, उसकी नेक दिख रही थी, सब कुछ चीज़ें उसमें दिख रही थी किंग टुट के बारे में। तो वो टेक्नीशियन ने इस तरीके से स्क्रीन पे सबको वहाँ पे दिखाया। A grey head took shape from a scattering of pixels and the technician spun and tilted in, tilted in every direction. अब पिक्सल्स क्या होता है? पिक्सल्स हम सबको पता है कि छोटे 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 टुकड़े मिलके एक पूरी पिक्चर बनती है। हम कभी कभी बोलते हैं ना व्हाट्सएप पे पिक्चर्स भेजोगे तो पिक्सल फट जाएंगे, तो पिक्सल फट जाएंगे यानी कि वो छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड हो जाएगी और पिक्चर क्लियर नहीं दिखेगी, स्कैटर्ड यानी बिखरी हुई दिखेगी। तो वो ये बोल रहे हैं कि सारे पिक्सल्स को जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के हमने एक ग्रे कलर के हेड की इमेज निकाली जो किंग टुट की इमेज थी। इस तरीके से एक इमेज निकली उनकी। एंड फिर टेक्नीशियन ने उसको क्या किया, स्पन किया, यानी उस इमेज को, हेड वाली जो ये इमेज थी इसको घुमाया, हर डायरेक्शन में दिखाया, आगे से, साइड से, बैक व्यू, फ्रंट व्यू, हर चीज़ उन्होंने दिखाया एंड टिल्ट किया हर डायरेक्शन में ताकि अच्छे से उसके हेड को स्टडी किया जाए।
Neck vertebrae appeared as clearly as in an anatomy class. अब वर्टिब्रे क्या होता है? वर्टिब्रे यानी कि series of small bones which form a backbone. हमारी जो बैकबोन होती है, जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड होती है, उसमें छोटे-छोटे ऐसे टुकड़े होते हैं बोन्स के, और ये पूरे ऐसे टुकड़े बन बन के बन बन के पूरी एक हमारी स्पाइनल कॉर्ड बनती है। उसी तरह हमारी नेक वर्टिब्रे भी होती है, जो एग्जैक्टली आप ऐसे देख सकते हैं, ये, ये छोटे-छोटे टुकड़े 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 बोन्स के मिला के वो नेक वर्टिब्रे दिख रही थी। तो यहाँ ये बात बोली जा रही है कि जो नेक वर्टिब्रे दिख रही थी उसकी, वो एग्जैक्टली ऐसी दिख रही थी कि जैसे हम किसी एनाटॉमी क्लास में, यानी कि हम किसी साइंस की क्लास में जहाँ पे ह्यूमन बॉडी के बारे में पढ़ाया जाता है। Other images revealed a hand, several views of the rib cage and transection of the skull. और भी बहुत सारी इमेजेस ली गई जिसमें उसमें उसके हैंड्स दिख रहे थे, बहुत सारे व्यू दिख रहे थे उसके रिब केज के और उसके स्कल के बारे में। But for now the pressure was off. Sitting back in his chair, Zahi Hawass smiled, visibly relieved that nothing had gone seriously wrong. तो ज़ही हवस जो कि सेक्रेटरी हैं एंटिक्विटी के, एंटीक चीज़ों के इजिप्ट में, वो शुरू में कह रहे थे कि हाँ, हावर्ड कार्टर ने बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया है किंग टुट की बॉडी को। वो अब कह रहे हैं sitting back in his chair, आराम से अपनी चेयर पे पीछे से टेक लगा के रेस्ट दे के बैठे हैं और बोल रहे हैं और स्माइल भी कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि अब मैं रिलीव्ड हूँ, यानी अब मैं टेंशन फ्री हूँ क्योंकि nothing had gone seriously wrong, कुछ भी इतना कुछ सीरियसली रॉन्ग या गलत नहीं हुआ है। उनके सारे जितने भी जूल्स थी, एक्सपेंसिव चीज़ें थी बॉडी के साथ, वो सब वहीं के वहीं हैं। तो उन्होंने बोला मैं इतना ज़्यादा टेंशन में अब नहीं हूँ, अब थोड़ा रिलीफ फील कर रहा हूँ। I didn't sleep last night, not for a second, he said. I was so worried, but now I think I will go and sleep. तो ये जो मिस्टर ज़ही हवस हैं, ये कह रहे हैं कि मैं एक रात पहले सो नहीं पाया हूँ, बहुत टेंशन में था किंग टुट की बॉडी के बारे में सोच के कि कितनी बुरी तरह उसको डैमेज हुआ है और बहुत सारी चीज़ें उसमें से शायद लूट ली गई हैं, यानी कि चुरा ली गई होंगी। लेकिन अब जब मुझे सब पता चल गया है तो मैं वरीड नहीं हूँ और अब मैं घर जाऊँगा और आराम से सोऊंगा क्योंकि रात में टेंशन में मुझे नींद नहीं आई है। By the time we left the trailer, descending metal stairs to the sandy ground, the wind had stopped. अब शुरू में जब वो हाइड्रोलिक लिफ्ट पे बैठकर उसको, अ, ले जा रहे थे ऊपर, इस तरीके से हाइड्रोलिक लिफ्ट पे लेके यहाँ पे सिटी स्कैन के लिए ले जा रहे थे, तो ये मैंने बताया था कि जो सैंड थी वो बहुत ज़्यादा टोल कर रही थी, घूम रही थी और पूरा डस्ट हो रहा था। इसी वजह से उनके कूलर जो फैंस थे उसमें डस्ट फंस गई थी और उनकी सिटी स्कैनिंग मशीन ब-, चलना बंद हो गई थी। वो ब-, अब ये बताना है कि अब जो सिटी स्कैन मशीन हमने अब स्कैन कर लिया, अब जब हम डिसेंड कर रहे थे, यानी जब हम नीचे की तरफ वापस आ रहे थे, अब सब कुछ हो गया, अब सैंड अपने आप रुक गई। जब हम काम कर रहे थे तब सैंड इतनी तेज़ चल रही थी, हमारे काम में प्रॉब्लम भी हुई, अटके भी हम एक जगह बीच में, हमको स्पेयर फैंस लाने पड़े, एक्स्ट्रा फैंस लाने पड़े ऑफिस से। लेकिन जैसे हम डिसेंड हुए, नीचे की तरफ उतरे हाइड्रोलिक लिफ्ट के, तो हमारा क्या हुआ, सैंड जो सैंड तेज़ चल रही थी, जो इतना मौसम ख़राब था, वो सब शांत हो गया। The winter air lay cold and still like death itself in the valley of the departed. अब यहाँ पे वैली ऑफ द डिपार्टेड का मतलब क्या है, वैली ऑफ द किंग्स, यानी इजिप्ट में वही एरिया पूरा बड़ा सा जो सिमेट्री बनी हुई है जहाँ पे बड़े-बड़े किंग्स और सारे रॉयल फैमिलीज के लोगों की ममिफिकेशन करके उनको बरी किया जाता है, उसी को यहाँ पे ये लोग वैली ऑफ डिपार्टेड भी कह रहे हैं। तो उस जगह का ये लोग मौसम बता रहे हैं उस दिन का कि बहुत विंटर थी, यानी ठंड का टाइम था, स्टिल सब कुछ बहुत वहाँ पे शांत था, लाइक डेथ इटसेल्फ, ऐसा लग रहा था डेथ के बाद जैसे सब कुछ शांत हो जाता है, एग्जैक्टली वहाँ पे भी इतनी शांति थी। और ये जो आप पिक्चर देख रहे हो ये वैली ऑफ द किंग्स या वैली ऑफ द डिपार्टेड की पिक्चर है, जहाँ पे सारे बड़े-बड़े किंग्स की और रॉयल फैमिलीज की यहाँ पे ब-, ब-, क्या है, डेड बॉडीज को बरी किया गया है। और एग्जैक्टली यहाँ पर भी किंग टुट की बॉडी भी है। Just above the entrance to Tut's tomb stood Orion, the constellation that the ancient Egyptians knew as the soul of Osiris, the god of the afterlife, watching over the boy king. अब यहाँ पे ये बोल, बोल रहे हैं कि जहाँ पे किंग का टूम, टूम है, जहाँ पे उसका मकबरा है, जस्ट उसके ऊपर ओरियन नाम का एक कॉन्स्टलेशन है। कॉन्स्टलेशन यानी स्टार्स का समूह, सब स्टार्स बन के एक ग्रुप बन के कोई, आ, कोई एक इमेज बनती है, कोई या फिर कुछ एक डिज़ाइन बनाते हैं, तो उसको हम कॉन्स्टलेशन कहते हैं। तो जहाँ पे टूम है, जहाँ पे मकबरा है किंग टुट का, उसके जस्ट ऊपर ही एक ओरियन नाम का कॉन्स्टलेशन भी है, यानी स्टार्स का समूह। That the ancient Egyptians knew as the soul of Osiris. और जो एंशिएंट इजिप्शियंस है, जो पुराने वहाँ पे, अ, इजिप्ट के लोग हैं, वो कहते हैं कि ये जो ओरायन नाम का कॉन्स्टलेशन है किंग टुट के टूम के ऊपर, ये किसकी सोल है, यहाँ पे यहाँ किसकी आत्मा रहती है, ओसिरिस की। ओसिरिस यानी वही the god of after life या द गॉड ऑफ डेथ। और वो क्या कर रही है, watching over the boy king. वो बॉय किंग, बॉय किंग जो किंग टुट है उसको वॉच कर रही है, यानी कंटिन्यूसली उसको देखती रहती है, उसको प्रोटेक्ट करती रहती है और उसके डेथ के राज को उसने होल्ड करके रखा हुआ है। तो वो हमेशा ध्यान देती रहती है किंग टुट की डेड बॉडी का। So children, here we come to an end with this chapter. I hope आपको ये चैप्टर बहुत समझ में आया होगा और बहुत इंटरेस्टिंग लगा होगा। थोड़ा सा हिस्ट्री से रिलेटेड था, था बट हमने सारी पिक्चर्स को देखते हुए, समझते हुए, सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स को, अ, अंडरस्टैंड करते हुए मैंने इस चैप्टर को बहुत ईजी बनाया है ताकि आप सबको समझ में आए। So children, thank you so much and stay tuned for the next video, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर की समरी और important comprehension question and answers cover करेंगे। Till then, bye bye and stay safe.